तो एक्ट थ्री का सीन वन जो है वो स्टार्ट होता है ओलिविया's गार्डन। Olivia के गार्डन के अंदर ये सीन है। इंटर वायला, अब वायला जो है वो फिर से उसका जो duke है Orsino, उसका जो मतलब लव का मैसेज है Olivia के लिए वो लेकर वायला फिर से आई है। And Feast with a tabor, और इतने में क्या होता है कि वो फीस्ट से टकरा जाती है, यानी सामने उसको सबसे पहले फीस्ट मिलता है तो उसके साथ अब थोड़ी सी ना उसकी डिस्कशन होगी। Feast with a tabor, tabor एक ड्रम को कहते हैं, एक ऐसा ड्रम होता है जो कि एक साइड से बजाया जाता है, उसको कहते हैं। वायला की लाइन है वो कहती है सेव दी। सेव दी अब ग्रीटिंग करने का एक तरीका होता है, जैसे हम कहते हैं ना अस्सलाम वालेकुम कहते हैं कि मतलब तुम पर सलामती हो। तो यहाँ पे सेव दी का मतलब ये है कि मतलब गॉड तुम्हें प्रोटेक्ट करे, गॉड तुम्हें मतलब तुम्हारी हिफाजत करे। फ्रेंड यानी ए दोस्त, एंड दाई म्यूज़िक, और जो तुम म्यूज़िक बजा रहे हो उसकी, यानी गॉड तुम्हारी और तुम्हारा जो म्यूज़िक है उसकी हिफाजत करे, यानी तुम्हें प्रोटेक्ट करे। Dost thou live by thy tabor, अब फिर सीधा सा ना उससे सवाल पूछ रही है वायला कि मतलब क्या तुम जो हो, अच्छा फिर से ध्यान रखना कि वायला जो है वो Cesario बन के यानी लड़का बन के यहाँ पे आई है। तो वायला उससे पूछ रही है कि मतलब फीस्ट, क्या तुम जो हो वो ये टेबर मतलब बजा कर इससे पैसे कमा कर मतलब उससे गुजारा करते हो, यानी क्या मतलब तुम्हारा जो रोज़गार है, जो तुम्हारा प्रोफेशन है वो ये ढोल बजाना ही है, टेबर बजाना है। लिव बाय का मतलब है अर्न, यानी अर्न करना, पैसे कमाना। तो फीस्ट आगे से कहता है नो सर, नहीं नहीं जनाब, I live by the church, यानी अब क्योंकि वो फीस्ट है यानी उसका ये काम है कि वो मजाक करता है, तो वो अब क्या करेगा कि वायला ने जो लिव बाय का वर्ड यूज़ किया है ना, इसको लिटरल मीनिंग इसका ले लेगा। लिव बाय यहाँ पे यहाँ पे वायला ने तो इसका मतलब यूज़ किया है कि मतलब पैसे कमाना, लेकिन फीस जो है वो इसको इस सेंस में यूज़ कर रहा है कि वायला ने उससे पूछा है कि क्या तुम टेबर के पास रहते हो, लिव बाय यानी करीब रहना। तो फीस्ट उसका जवाब दे रहा है, फीस्ट कहता है नहीं नहीं मतलब जनाब मैं तो चर्च के पास रहता हूँ, मैं टेबर के पास नहीं रहता। तो वायला आगे से कहती है आर्ट दाउ अ चर्चमैन। अच्छा, तो वायला फिर अब उसी सेंस में अब बात कर रही है। वायला ने ये नहीं कहा कि मैंने तो कुछ और कहा था और तुम कुछ और जवाब दे रहे हो। वायला ने उस चीज़ को मतलब इतना नोटिस ही नहीं किया। वायला कहती है चलो ठीक है, ये जिस सेंस में बात कर रहा है ना मैं भी उसी सेंस में इससे बात करती हूँ। तो वायला आगे से कहती है कि अच्छा तुम अगर चर्च के पास रहते हो तो इसका मतलब तो ये होगा कि मतलब तुम कोई क्लर्गी होगे, कोई प्रीस्ट होगे, कोई पादरी होगे, यानी चर्चमैन होगे, तो इसलिए तुम मतलब चर्च के पास रहते हो, तो क्या ऐसा ही है? तो फीस्ट कहता है नो सच मैटर, ऐसी तो कोई बात नहीं है sir, I do live by the church, for I do live at my house and my house does stand by the church. यहाँ पे फीस्ट जो है ना वो वायला को समझाने की कोशिश करता है कि मैं चर्च के पास इस तरह से रहता हूँ कि मैं जो हूँ ना वो अपने घर में रहता हूँ और मेरा घर जो है वो चर्च के पास है, इसलिए मैं तुम्हें कह रहा था कि मैं चर्च के पास रहता हूँ। तो वायला कहती है अच्छा तुम्हारे कहने का ये मतलब है कि सो दाउ में से, यानी तुम ये कहना चाह रहे हो कि the king lies by a beggar. अब एक एग्जाम्पल के साथ ना वायला उसको समझाने की कोशिश करेगी, क्या तुम ये कह रहे हो कि एक बादशाह जो है लाइज बाय अ बैगर, अगर वो एक मतलब भिखारी के पास रहता है या एक भिखारी के पास से गुजरता है तो if a beggar dwell near him, तो इस, क्या इसका मतलब ये होगा कि बादशाह जो है वो उस भिखारी भिखारी के साथ रहता है, मतलब उसका घर ही उस भिखारी के साथ है, या वो भिखारी जो है वो बादशाह के साथ एक कमरे में रहता है, उसी के साथ मतलब खाता पीता है, सोता है। तो क्या इसका मतलब ये होगा? तो Viola कहती है इसका मतलब तो ये होगा कि अगर एक बादशाह जो है वो एक भिखारी के पास से गुजरता है तो हम ये कहेंगे कि वो भिखारी जो है वो एक बादशाह के साथ रहता है, या फिर एक बादशाह जो है वो एक भिखारी के साथ रहता है। और the church stands by thy tabor if thy tabor stands by the church. By, अब यहाँ पे स्टैंड्स बाय का जो वर्ड है इसका मतलब अर्न है, यानी आ, मतलब पैसे कमाना। तो यहाँ पे फिर से वो कह रही है कि यहाँ फिर तुम ये कहना चाह रहे हो कि वो जो चर्च है वो तुम्हारे मतलब इस ढोल की वजह से, इस ड्रम की वजह से मतलब पैसे कमा रहा है, या फिर if thy tabor stands by the church, या फिर तुम्हारा मतलब ढोल जो है वो मतलब चर्च की वजह से पैसे कमा रहा है। मैं आपको यहाँ पे दोबारा बताता हूँ, Viola कह रही है कि क्या तुम ये कहना चाहते हो कि अगर एक बादशाह जो है वो एक भिखारी के पास से गुजरता है तो इसका मतलब ये होगा कि वो मतलब भिखारी जो है वो बादशाह के साथ रहता है, या फिर तुम ये कहना चाह रहे हो कि तुम्हारा मतलब चर्च जो है वो एक मतलब ढोल की वजह से चलता है, मतलब एक ढोल के जो पैसे होते हैं वो जो होते हैं उसकी वजह से मतलब तुम्हारा चर्च जो है वो चलता है, या फिर तुम ये कहना चाह रहे हो कि मतलब तुम्हारा ढोल जो है वो चर्च की वजह से चलता है। मतलब दोनों ऑपोजिट सेंस के अंदर, मतलब पहले उसने कहा कि तुम्हारा चर्च जो है वो ढोल की वजह से चलता है, फिर कहती है तुम्हारा ढोल जो है वो चर्च की वजह से चलता है, मतलब दोनों एक चीज़ एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं। क्या तुमने ये कहा है? अब यहाँ पे याद रखना कि यहाँ से लेकर ना और द चर्च से लेकर यहाँ पे चर्च तक, यहाँ जो लाइन है ना इसके अंदर जो Viola ने स्टैंड बाय का वर्ड यूज़ किया है ए, मतलब ये नियर की सेंस में बिल्कुल भी नहीं है, मतलब एक दूसरे के करीब होना उस सेंस में नहीं कहा उसने। यहाँ पे दोनों आ, मतलब लाइंस के अंदर स्टैंड बाय का जो वर्ड है ये अर्निंग की सेंस में कहा है, मतलब कमाने की, पैसे कमाने की सेंस में उसने कहा है। जिस तरह से फीस ने यहाँ पे लिव बाय का वर्ड यूज़ किया था ना नेक्स्ट टू की सेंस में, इस तरह से Viola ने यूज़ नहीं किया, बल्कि उसने यहाँ पे स्टैंड बाय यहाँ पे और टेबर के बाद स्टैंड बाय ये जो है ये दोनों जो है स्टैंड बाय ये पैसे कमाने की सेंस में यूज़ किया है। तो फीस उसके जवाब में कहता है यू हैव सेड सर, यानी तुमने बिल्कुल ठीक कहा जनाब, to see this age, age का मतलब है जनरेशन, यानी अगर आजकल की जनरेशन को देखें ना, a sentence is but a cheverel glove to a good wit. Cheverel glove क्या होती है? चेवरल एक टाइप की लेदर होती है, फैब्रिक होता है जिससे एक ग्लव बनाया जाता है, मतलब एक मतलब भेड़ की खाल से बनाए जाने वाली लेदर होती है और उस लेदर से एक ग्लव जो है, दस्ताना जो है हाथों पे पहनने वाला, वो बनाया जाता है। तो यहाँ पे फीस्ट कहना चाह रहा है कि आजकल जो सेंटेंस है ना, आजकल जो हमारी बातें हैं वो मतलब एक ऐसे मतलब ग्लव की तरह है, एक ऐसे दस्ताने की तरह है टू अ गुड विट, यानी एक अक्लमंद इंसान के लिए कि how quickly the wrong side may be turned outward, कि अगर एक अक्लमंद इंसान है ना, वो आजकल की जनरेशन जो है ना, मतलब उसके अंदर जो एक मतलब अक्लमंद इंसान है, ज़हीन इंसान है, इंटेलिजेंट इंसान है ना, वाइजमैन जो है, उसके लिए ना ये जो सेंटेंस है ना आज के, वो एक मतलब लेदर से बने हुए ग्लव की तरह है, यानी चेवरल ग्लव की तरह है, क्योंकि वो मतलब उस मतलब ग्लव की तरह, जिस तरह से हम उस ग्लव को ना मतलब एक बार हमने पहना, अगर वो ऊपर से गंदा हो गया है तो हमने उसकी साइड चेंज करके जो अंदर वाली साइड है उसको मतलब चेंज करके उसको बाहर ले आए और दोबारा उस ग्लव को पहन लिया। तो कहती है यहाँ पे ना फीस्ट कहता है कि बिल्कुल उसी ग्लव की तरह ही जो एक अक्लमंद इंसान है ना वो भी आजकल की जो बातें हैं ना उनको तोड़ मरोड़ करके ना मतलब अपने तरीके से इस्तेमाल कर सकता है। मतलब एक अक्लमंद जो इंसान है ना, ज़हीन है, उसने एक मतलब इवेंट के ऊपर एक बात कही तो बाद में लोगों ने उसको गलत प्रूव कर दिया, तो वो आदमी क्या करेगा कि वो अपनी बात को ही घुमा लेगा, वो बात को घुमा के कहेगा मैंने ये नहीं मतलब ये मतलब कहा था, मतलब वो अपनी बात को सिचुएशन के हिसाब से चेंज कर देगा, उसका मीनिंग चेंज कर देगा। तो यहाँ पे फीस जो है वो ये कहना चाह रहा है कि आजकल के जो लोग हैं ना उनकी बातें जो हैं वो मतलब इतनी वैलिडेशन नहीं रखती, इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है जितनी पहले हुआ करती थी, ये वो कह रहा है। तो Viola उसके जवाब में कहती है नहीं that's certain, मतलब नहीं। अब नहीं का जो वर्ड है ना ये डिफरेंट सेंस के अंदर यूज़ होता है प्लेस के अंदर। कई बार ये मतलब नो की सेंस में यूज़ होता है, कई बार जो है रेदर की सेंस में, यानी इसके अलावा, जैसे हम कहते हैं ना इसके अलावा, तो उस सेंस में भी यूज़ होता है। तो Viola कह रही है नहीं that's certain, मतलब हाँ तुमने ठीक कहा। They that dally nicely with words may quickly make them wanton. Dally का मतलब है प्ले, नाइसली यानी अच्छी तरह से, डैले मतलब खेल खेलना यानी लफ्ज़ों के साथ खेलना, यानी वर्ड्स के साथ प्ले करना। May quickly make them wanton. तो यहाँ पे Viola कह रही है तुमने ठीक कहा फीस्ट, क्योंकि आजकल के टाइम के अंदर क्या है कि एक बंदा जो है ना जो लफ्ज़ों के साथ खेलना जानता है, मतलब एक बंदा जिसको मतलब वर्ड्स का यूज़ पता है कि किस सेंस के अंदर मतलब किस सिचुएशन के अंदर एक वर्ड को किस सेंस के अंदर यूज़ करना है, या फिर वर्ड्स जो हैं उनको किस तरह से उनका मीनिंग घुमा के दूसरे बंदे को बताना है, तो एक वो बंदा जो है ना वो इस तरह से अगर लफ्ज़ों के साथ खेलना जानता है ना तो वो क्या करता है कि वो बहुत जल्दी ही मतलब वर्ड्स का जो मीनिंग है उसको चेंज करके ना वर्ड्स जो हैं उनको वेंटन बना देता है। अब वेंटन का जो वर्ड है इसका लिटरल मीनिंग होता है मतलब तवाइफ को कहते हैं, मतलब एक अडल्ट्री जो वुमेन होती है ना, जो तवाइफ होती है उसके लिए ये वर्ड यूज़ किया जाता है। लेकिन यहाँ पे वेंटन का मतलब है मीनिंग लूज़ कर देना, मतलब जिस तरह से वर्ड्स जो होते हैं वो अपना मीनिंग छोड़ देते हैं या दूसरा मीनिंग अपना लेते हैं, अडॉप्ट कर लेते हैं, उसको यहाँ पे यूज़, उसके लिए यूज़ किया जा रहा है वेंटन। के Viola कह रही है कि एक आदमी जो है ना जो कि लफ्ज़ों के साथ अच्छी तरह से खेलना जानता है वो बहुत जल्द वर्ड्स का मीनिंग चेंज करके ना उन वर्ड्स को वेंटन बना देता है, यानी उनका जो पहले वाला मीनिंग होता है वो लूज़ कर जाता है और वो उस वर्ड को एक नया मीनिंग दे देता है। तो फीस्ट आगे से कहता है I would therefore my sister had had no name sir. तो फीस्ट कहता है मेरी ना इसलिए यही ख्वाहिश थी कि मेरी जो बहन है ना उसका कोई भी नाम ना होता। तो Viola आगे से कहती है वाई मैन, ऐसा क्यों बोल रहे हो तुम? तो फीस्ट आगे से कहता है वाई सर, मतलब ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हर नेम्स अ वर्ड, क्योंकि उसका नाम जो है वो एक मतलब वर्ड होना था। And to dally with that word might make my sister wanton. और अगर हम एक वर्ड की बात करें कि जिस तरह से कोई भी आदमी जो है वो एक मतलब लफ्ज़ों के साथ खेल सकता है, तो कोई भी आदमी जो है वो अगर लफ्ज़ों के साथ खेल सकता है तो मेरी बहन जो है उसका नाम भी एक मतलब वर्ड ही होना था। तो अगर उसके नाम के साथ खेला जाता ना तो उसने भी वेंटन ही बन जाना था। इसलिए मैं चाहता था कि मेरी बहन जो है उसका कोई भी नाम ना होता। यहाँ पे वेंटन का मतलब है कि मतलब उसकी पर्सनैलिटी हर बार चेंज हो जानी थी, जिस तरह से वर्ड का मीनिंग चेंज हो जाता है उसकी पर्सनैलिटी चेंज हो जानी थी। मतलब उसने एक मतलब पार्टिकुलर पर्सनैलिटी जो होती है वो अडॉप्ट नहीं करनी थी, बल्कि एक से ज़्यादा मतलब उसकी पर्सनैलिटीज़ हो जानी थी जो कि मतलब लोगों को पसंद नहीं होती। अच्छा, बट इंडीड, लेकिन हकीकत में words are very rascals since bonds disgrace them. लेकिन हकीकत में क्या होता है कि जो वर्ड्स होते हैं ना वो बहुत कमीने होते हैं, क्योंकि जो बॉन्ड्स होते हैं ना वो उनको डिस्ग्रेस करते हैं, उनकी इज्जत को घटा देते हैं। मतलब यहाँ पे फीस्ट कहना चाह रहा है कि पहले जो लोग होते थे ना उनके जो वर्ड्स होते थे उनके ऊपर एतबार भी किया जाता था, उनके ऊपर मतलब भरोसा भी किया जा सकता था, लेकिन आजकल के जो लोगों के वर्ड्स हैं ना वो बहुत मतलब रास्कल हैं, वो बहुत कमीने हैं, उनके ऊपर भरोसा नहीं किया जा सकता, क्योंकि मतलब उनको वैलिडेट करने के लिए, उनको वेरीफाई करने के लिए ना, वर्ड्स को वेरीफाई करने के लिए या जो हम एक दूसरे से प्रोमिसेस करते हैं उनको वेरीफाई करने के लिए हमें बॉन्ड्स बनाने पड़ते हैं। बॉन्ड्स का मतलब होता है जो लीगल डॉक्यूमेंट होता है ना, एक मुआहिदा वगैरह जो मतलब होता है जिसके ऊपर साइन किया जाता है कि हाँ भाई दो लोगों के दरमियान मुआहिदा हुआ है कि इस डेट को मतलब तुम्हारा ये काम हो जाएगा, तो वो जो बॉन्ड्स होते हैं वो जो है ना वो आजकल हमें बनाने पड़ते हैं। इसलिए वो जो बॉन्ड्स हैं ना वो आजकल के जो वर्ड्स हैं उनकी बेइज्जती कर रहे हैं कि मतलब वो वर्ड्स जो हैं वो किसी काम के नहीं हैं।
Viola कहती है दाई रीज़न मैन, मतलब इसकी क्या वजह है कि तुम वर्ड्स को रास्कल कह रहे हो? तो फीस्ट कहता है ट्रुथ सर, मैं जो भी कह रहा हूँ वो सच कह रहा हूँ। I can yield you none without words. फिर कहता है कि मैं ना, अब आपने मुझसे रीज़न पूछा ना, तो रीज़न बताने के लिए भी मुझे वर्ड्स यूज़ करने पड़ेंगे। मतलब आपको कोई भी रीज़न देने के लिए आई कैन यील्ड यू, यानी यील्ड का मतलब होता है प्रोवाइड करना, यानी आपको कोई भी रीज़न जो है प्रोवाइड करने के लिए मुझे वर्ड यूज़ करने पड़ेंगे, यानी वर्ड्स के बगैर मैं आपको कोई भी रीज़न प्रोवाइड नहीं कर सकता, नहीं दे सकता। And words are grown so false, और वर्ड्स जो हैं वो इतने ज़्यादा झूठे हो गए हैं कि I am lost to proof reason with them, कि मैं आपको ना वर्ड्स के ज़रिए कोई भी रीज़न नहीं प्रोवाइड कर सकता। लोथ का मतलब होता है नफ़रत करना या किसी चीज़ को अपोज करना। तो यहाँ पे वो यही कह रहा है कि आपको ना रीज़न देने के लिए मुझे वर्ड्स यूज़ करने पड़ेंगे, और आजकल के जो वर्ड्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा फॉल्स हैं, वो झूठे हैं, इसलिए मुझे मतलब आपको रीज़न जो है ना वो प्रोवाइड करने में अपने आप को अपोज करना होगा कि मैं आपको रीज़न नहीं दे सकता कोई भी इस बात का। तो Viola कहती है I warrant thou art a merry fellow and cares for nothing. अच्छा, Viola आगे से कहती है कि मैं तुम्हें गारंटी दे सकती हूँ कि तुम ना एक बहुत ही मैरी फेलो हो, मतलब एक खुश रहने वाले इंसान हो, एंड केयर्स फॉर नथिंग, और तुम किसी चीज़ की परवाह नहीं करते। अब यहाँ पे फिर से जो फीस्ट है ना वो इस ये जो नथिंग का वर्ड है इसको पकड़ लेगा कि Viola ने तो कहा ना कि मतलब केयर्स फॉर नथिंग, तुम किसी चीज़ की परवाह नहीं करते। अब वो इसी वर्ड को यूज़ करते हुए आगे वाली बात कहेगा। फीस्ट कहता है नॉट सो सर, मतलब ऐसी बात तो नहीं है जनाब, I do care for something. यानी Viola ने कहा कि तुम किसी चीज़ की केयर नहीं करते, तो फीस्ट कहता है कि मैं किसी ना किसी चीज़ की तो केयर करता हूँ। तो फीस्ट कहता है कि मतलब जनाब ऐसी बात तो कोई नहीं है, मैं किसी ना किसी चीज़ की केयर तो ज़रूर करता हूँ, बट इन माई कंसाइंस, लेकिन अभी जो मैं होशो हवास में आपसे बात कर रहा हूँ ना sir, I do not care for you, तो मैं यहाँ पर आपकी केयर बिल्कुल भी नहीं करता, यानी मैं आपके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोच रहा या आपकी केयर बिल्कुल भी नहीं करता। If that be to care for nothing, अगर आप इस चीज़ को, यानी मैं आपकी केयर नहीं करता, इस चीज़ को अगर आप ये समझते हैं कि मैं किसी भी चीज़ की केयर नहीं करता sir, I would it would make you invisible, तो मैं चाहूँगा कि क्योंकि मैं मतलब आपकी केयर नहीं करता तो इसलिए आपको यहाँ से इनविजिबल हो जाना चाहिए, यहाँ से चले जाना चाहिए या फिर गायब हो जाना चाहिए। तो फिर Viola कहती है art not thou the Lady Olivia's fool, तो Viola फिर पूछ रही है क्या तुम Olivia के फूल नहीं हो? तो फीस्ट कहता है नो इंडीड, नहीं नहीं, हकीकत में सर मैं Olivia का फूल नहीं हूँ। The Lady Olivia has no foolie, कि Olivia के पास कोई भी फूल नहीं है, यानी कोई भी बेवकूफ़ आदमी या उसको हंसाने वाला जोकर या मस्खरा नहीं है। She will keep no fool, और ना ही वो अपने पास कोई भी फूल रखेगी sir till she be married, यानी तब तक जब तक कि वो उसकी शादी नहीं हो जाती। And fools are as like husbands as pilchards are to herrings. यहाँ पे फीस जो है ना वो कहना चाह रहा है कि शादी के बाद जो हस्बैंड होता है ना वो हर वाइफ के लिए एक फूल होता है, या फिर Olivia के लिए सिर्फ यहाँ पे स्पेसिफाई करके कह रहा है कि Olivia जो है ना जब उसकी शादी हो जाएगी तो उसका हस्बैंड जो होगा वो एक फूल होगा। तो फीस्ट यहाँ पे कह रहा है कि नहीं नहीं सर, आ, मतलब मैं Olivia का फूल नहीं हूँ, बल्कि Olivia जो है उसके पास कोई भी फूल नहीं है और वो जब तक उसकी शादी नहीं हो जाती ना तब तक वो अपने पास कोई फूल रखेगी भी नहीं, यानी किसी भी जोकर को नहीं रखेगी। और मैं समझता हूँ कि फूल जो होते हैं उनका जो रिलेशन होता है ना हस्बैंड्स के साथ वो बिल्कुल इसी तरह से होता है जिस तरह से जो पिल्चर्स मछली होती है ना उसका हेरिंग्स मछली के साथ रिलेशन होता है। तो यहाँ पे हेरिंग्स जो है ना ये एक मछली होती है जो कि मतलब स्मॉल फिश होती है, और पिल्चर्स जो होती है ना ये ग्रोन अप हेरिंग्स को कहते हैं, यानी हेरिंग्स जो होती हैं छोटी मछलियाँ होती हैं और जब ये हेरिंग्स बड़ी हो जाती हैं तो इनको पिल्चर्स कहते हैं। मतलब पिल्चर जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हेरिंग जो है वो कम इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे इसी तरह से यहाँ पे फूल जो क्या है वो कहना चाह रहा है कि फूल जो होते हैं ना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और हस्बैंड जो होते हैं वो कम इंपॉर्टेंट होते हैं।
तो यहाँ पे वो कह रहा है कि मेरे लिए जो फूल्स हैं ना उनका रिलेशन जो है हस्बैंड के साथ, या मेरे लिए एक फूल और एक हस्बैंड जो है वो बिल्कुल इसी तरह से है जैसे पिल्चर जो है वो हेरिंग्स के लिए होते हैं। यानी पिल्चर जो होते हैं वो बड़ी मछलियाँ होती हैं, हेरिंग्स जो होती हैं वो छोटी होती हैं। इसी तरह से फूल्स जो होते हैं वो ज़्यादा स्मार्ट होते हैं या ज़्यादा मतलब इंपॉर्टेंस वाले होते हैं, जबकि हस्बैंड जो होते हैं वो हेरिंग्स की तरह होते हैं और उनकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं होती। The husband's the bigger, the husband's the bigger का मतलब है कि हस्बैंड जो होता है ना द बिगर, यानी वो ज़्यादा बड़ा फूल होता है। द बिगर का मतलब यहाँ पे यही है क्योंकि वो फूल की सेंस में बात कर रहा है, तो यहाँ पे वो यही कह रहा है कि फूल जो होता है और हस्बैंड जो होता है इन दोनों में ना सबसे बड़ा बेवकूफ़ हस्बैंड होता है, फूल से भी ज़्यादा बड़ा बेवकूफ़ हस्बैंड होता है। I am indeed not her fool, और मैं हकीकत में Olivia का फूल बिल्कुल भी नहीं हूँ, but her corrupter of words, लेकिन मैं उसके लिए एक ऐसा आदमी हूँ जो कि उसके लिए वर्ड्स को करप्ट करता है, यानी वर्ड्स का मीनिंग चेंज करके उसके सामने उसको अम्यूज़ करने के लिए, उसको हंसाने के लिए, उसको खुश करने के लिए बात करता हूँ। ये वो यहाँ पे कह रहा है। तो Viola आगे से कहती है I saw thee late at the court Orsino's. अच्छा, तो Viola फिर कहती है मैंने तो तुम्हें कोर्ट Orsino जो है, मतलब मेरा जो आ, मतलब ड्यूक है, मेरा मालिक जो है Orsino, उसके दरबार में भी मैंने तुम्हें देखा था आखिरी बार। तो फीस्ट कहता है फूलरी सर। अब फूलरी जो होता है ये कोई भी फूल जो होता है ना, जो वो हरकतें करता है, जो वो हंसाने के लिए वर्ड यूज़ करता है, जो वो एक्शन परफॉर्म करता है, उसको फूलरी कहते हैं। यानी एक फूल की हरकतों को फूलरी कहते हैं। तो फीस्ट कहता है जो फूलरी होती है ना जनाब, does walk about the orb like the sun, वो एक ऑर्ब की तरह, ऑर्ब यानी एक चीज़ जो कि मतलब गोल गोल घूमती है, ऑर्ब की तरह, यानी ऑर्बिट की तरह, जिस तरह कोई चीज़ ऑर्बिट के अंदर गोल गोल घूमती है ना। अच्छा, तो यहाँ पे फीस जो है ना वो कह रहा है कि जनाब जो फूलरी है ना वो बिल्कुल इसी तरह से है कि जिस तरह से सन जो है ना वो ज़मीन के इर्द गिर्द घूमता है ना, उसी तरह से फूलरी जो है वो इधर से उधर घूमती है। अब यहाँ पे शौक ना होना।
अब यहाँ पे फीस जो है ना वो उस टाइम का ना एक मतलब आदमी था जिसका नाम था पटोलमी, उसका एक व्यू था, उसने मतलब सबको एक कंसेप्ट दिया था कि जो सूरज है ना वो हमारी ज़मीन के इर्द गिर्द घूमता है। और आप मानोगे नहीं कि ये जो कंसेप्ट है ना ये रेनेसेंस जो पीरियड था उससे पहले तक सब लोग यही मानते थे कि सूरज जो है वो हमारी ज़मीन के इर्द गिर्द घूमता है, यानी रेनेसेंस पीरियड से पहले पहले सब लोग यही मानते थे। तो shakespeare के टाइम में भी यही माना जाता था कि जो सूरज है ना वो ज़मीन के इर्द गिर्द घूमता है। तो यहाँ पे फीस्ट भी उसी बात को यूज़ कर रहा है कि जिस तरह से पटोलमी का व्यू है ना कि सूरज जो है वो ज़मीन के इर्द गिर्द घूमता है, मतलब एक जगह पर नहीं रुकता बल्कि घूमता रहता है ज़मीन के इर्द गिर्द, तो उसी तरह से जो एक फूल की फुलरी होती है ना, जो उसके एक्शंस होते हैं, जो वर्ड्स वो परफॉर्म करता है, वो भी क्या करते हैं कि वो भी इधर से उधर घूमते रहते हैं। अच्छा, it shines everywhere, यानी वो जो वर्ड्स होते हैं, वो जो फूलरी होती है वो हर जगह शाइन करती है। मतलब वो ज़रूरी नहीं कि एक ही घर में फूल जो होता है वो रहकर उस घर के लोगों का यूज़ करता है, वो इधर से उधर जाता रहता है। I would be sorry sir but the fool should be as oft with your master as with my mistress. तो फीस जो है ना वो यहाँ पे कहता है कि Cesario मुझे माफ़ करना कि मतलब मुझे ये देख कर ना बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है कि जिस तरह से मेरी मिस्ट्रेस जो है उसके पास हर टाइम एक फूल रहता है, उस तरह से तुम्हारा मास्टर जो है उसके पास भी एक फूल रहना चाहिए, लेकिन नहीं रहता, इसलिए यहाँ पे फीस जो है वो सॉरी कर रहा है। तो फिर कहता है
I think I saw your wisdom there. तो फीस्ट कहता है कि मुझे लगता है कि मैंने तुम्हें वहाँ पर यानी ड्यूक Orsino के यहाँ अपनी जो विजडम है वो शो करते हुए देखा है। मतलब यहाँ पे फीस्ट जो है ना वो विजडम को और फूलरी को, ये दोनों चीज़ों को कंट्रास्ट शो कर रहा है कि मतलब फूल और विजडम जो है ना ये दोनों ऑपोजिट चीज़ें हैं। तो यहाँ पे फीस्ट जो है ना वो कह रहा है कि विजडम और फूलरी जो है ये दोनों ऑपोजिट चीज़ें हैं, मतलब एक जगह पे एग्जिस्ट नहीं कर सकती। अगर एक बंदा जो है वो उसके पास विजडम है तो वो फूल नहीं हो सकता और एक फूल जो है उसके पास विजडम नहीं हो सकती। ये वो यहाँ पे दोनों चीज़ों को कंट्रास्ट कर रहा है कि जिस तरह से मैं जो एक फूल हूँ वो अपनी मिस्ट्रेस के साथ ज़्यादा टाइम मतलब गुजारता हूँ या उसके पास ज़्यादा होता हूँ, उसी तरह से तुम जो हो मतलब Cesario, तुम तुम्हारे पास विजडम है और तुम जो हो अपने मास्टर के पास ज़्यादा टाइम रहते हो, इसलिए मतलब इन दोनों चीज़ों में कोई फ़र्क नहीं है कि तुम्हारा मास्टर जो है उसके पास एक फूल नहीं है बल्कि उसके पास तुम हो। तो Viola आगे से कहती है Nay an thou pass upon me I no more with thee. अच्छा, अब Viola आगे से थोड़ा सा ना मतलब गुस्सा शो कर रही है, मतलब ज़्यादा गुस्सा नहीं, बस ऐसे उसको बता रही है बातों बातों में कि मतलब अगर तुम इस तरह से मेरे साथ लड़ोगे ना तो I no more with thee, तो मैं यहाँ पर तुम्हारे साथ नहीं रुकूंगी। पास अपॉन मी का मतलब है यानी बातों बातों में इस तरह से मेरा मजाक उड़ाओगे या लड़ाई करोगे ना मेरे साथ तो मैं यहाँ पर तुम्हारे पास नहीं रुकूंगा। ये वो Viola यहाँ पे एज अ Cesario कह रही है। तो फिर कहती है होल्ड, रुको ज़रा, there's six pence for thee, ये लो जो तुमने मतलब मुझे यहाँ पे अम्यूज़ किया है बातों से, इसके लिए मैं तुम्हें सिक्स पेंस दे रही हूँ। सिक्स पेंस का एक कॉइन होता है जो कि वो उसको दे रही है। अच्छा, फिर वो उसे पैसे देती है तो फीस्ट कहता है now Jove in his next commodity of hair send thee a beard. तो अब फीस्ट जो है वो उसे दुआ दे रहा है, कह रहा है कि काश जोव देवता जो है ना वो क्या करे कि उसकी जो नेक्स्ट कमोडिटी है यानी शिपमेंट, कमोडिटी यानी जब वो डिस्ट्रीब्यूट करेगा ना बालों को, ऑफ हेयर यानी जब वो मतलब बालों को डिस्ट्रीब्यूट करेगा लोगों के दरमियान, तो वो सेंड दिया बियर्ड, तो वो क्योंकि तुमने मुझे पैसे दिए हैं सिक्स पेंस, तो इसके बदले में काश जोव देवता जो है ना जो जब वो अगली बार बा, बाल जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करेगा यानी उसके बालों की शिपमेंट जो है वो आएगी, तो काश वो तुम्हें एक दाढ़ी भी दे दे, क्योंकि यहाँ पे Cesario जो है दाढ़ी बिल्कुल भी नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे फीस्ट कह रहा है कि काश जोव देवता जो है वो तुम्हें दाढ़ी दे दे अगली बार। तो Viola कहती है बाय माई ट्रुथ, यानी फीस्ट अगर मैं तुम्हें सच सच बताऊँ ना, I will tell दी, तो मैं तुम्हें ये बताना चाहूँगी कि I am almost sick for one, कि मैं भी एक दाढ़ी के लिए तरस रही हूँ। Though I would not have it grow on my chin, अगरचे वो मैं अपनी मतलब ये जो मेरी चिन है, मेरी ठोड़ी जो है, इसके ऊपर मैं नहीं चाहती। Is thy lady within, क्या तुम्हारी लेडी जो है वो अंदर है? अब यहाँ पे Viola जो है ना उसने एक आयरनी क्रिएट की और कह रही है कि मैं भी ना बड़ी देर से दाढ़ी के लिए तरस रही हूँ कि मतलब मेरी भी दाढ़ी आ जाए, लेकिन ये उसने फीस्ट को दिखाने के लिए कहा है, लेकिन अंदर ही अंदर वो कह रही है कि मैं एक ऐसे आदमी के लिए तरस रही हूँ जिसकी दाढ़ी है, यानी यहाँ पे वो Orsino की बात कर रही है कि मैं भी चाहती हूँ कि Orsino जो है वो मेरा हो जाए। Though I would not have it grow on my chin, यानी मैं वही बात कि जो मैंने यहाँ पे कही कि वो कहती है कि मैं ना बड़ी देर से दाढ़ी के लिए तरस रही हूँ, लेकिन अपने चेहरे पर नहीं, एक और आदमी जो है ना जिसके चेहरे पर दाढ़ी है उसका, उसके लिए मैं तरस रही हूँ कि काश वो मेरा हो जाए। अब यहाँ पे ये जो लाइन है ना, thou I would not have it grow on my chin, ये वो लाइन है जो कि Viola ने अंदर ही अंदर बोली है कि मतलब फीस्ट को सुनाई ना दे। तो फिर बाद में पूछती है कि क्या तुम्हारी लेडी जो है वो अंदर है, तो फीस्ट कहता है पॉइंटिंग टू द काउंट। फीस्ट जो होता है ना उसको Viola ने जो सिक्स पेंस का कॉइन दिया था उसकी तरफ इशारा करते हुए कहता है would not a pair of these have bread sir. तो अच्छा फीस जो है ना वो अब बड़े ना मतलब अनोखे अंदाज के अंदर ना उससे एक और सिक्का मांग रहा है। वो कहता है, तो वो ना Viola को कह रहा है कि जनाब क्या ये जो आपने मुझे एक सिक्का दिया है, क्या अगर इसके साथ एक और सिक्का मिला दिया जाए तो क्या ये कोई एक और मतलब सिक्का ब्रीड नहीं कर सकते? यानी जिस तरह से एक मेल और फीमेल मिलके एक नया इंडिविजुअल प्रोड्यूस करते हैं, उस तरह से क्या ये जो मेरे पास एक सिक्का है अगर इसके साथ एक और मिला दिया जाए तो ये पेयर बन के क्या मतलब एक नया कॉइन जो है वो प्रोड्यूस कर सकते हैं? ये वो यहाँ पे पूछ रहा है, मतलब सीधा सीधा उससे एक और सिक्का मांग रहा है। तो Viola कहती है यस, हाँ, being kept together and put to use. तो Viola आगे से कह रही है कि हाँ ये जो कॉइन है ना अगर इसके साथ एक और सिक्का मिला दिया जाए, बीइंग केप्ट टुगेदर यानी अगर इसको मतलब एक साथ रखा जाए दूसरे सिक्के के, एंड पुट टू यूज़ और इसको यूज़ में लाया जाए तो ये जो है ना एक और सिक्का बना सकते हैं। अब यहाँ पे पुट टू यूज़, यूज़ का मतलब है इंटरेस्ट, यानी जिस तरह से सूद पर देना होता है ना पैसा, कि किसी को आप पैसे देते हैं सूद पर, तो जब वो वापस करेगा तो आपको वो सूद वाले पैसे भी ऊपर वाले पैसे वापस करेगा तो वो ज़्यादा होकर वापस आते हैं। तो उस सेंस में यहाँ पे Viola बात कर रही है कि हाँ अगर तुम इस सिक्कों को यूज़ करोगे ना केप्ट टुगेदर यानी दूसरे सिक्कों के साथ रखोगे और इसको यूज़ करोगे तो क्या होगा कि ये सिक्का जो है ये और सिक्के भी प्रोड्यूस करेगा। अब यहाँ पे टुगेदर और यूज़ का मतलब यहाँ पे यही है, यानी जिस तरह से उस जिस सेंस में ब्रेड के सेंस में यानी रिप्रोड्यूस करने के सेंस में यूज़ किया ना फीस ने वर्ड, उसी सेंस में Viola यूज़ कर रही है कि इसको यूज़ में लाओ, यानी इसको एक दूसरे सिक्के के साथ रखो और इसको यूज़ में लाओ। अब यहाँ पे यूज़ का मतलब सेक्सुअल इंटरकोर्स भी हो सकता है। तो फीस्ट आगे से कहता है I would play Lord Pandarus of Phrygia sir to bring a Cressida to this Troilus. अच्छा अब यहाँ पे ना एक पुराना ग्रीक मिथोलॉजी का रेफरेंस हमें मिल रहा है। लॉर्ड पेंडोरस ऑफ फिर्जिया अब कौन था? लॉर्ड पेंडोरस जो था ये ट्रॉय जो था, ट्रॉय का आपने नाम सुना होगा ग्रीक मिथोलॉजी के अंदर। तो ट्रॉय की जो आर्मी थी ना, मिलिट्री जो थी, उसके अंदर ये एक लीडर था और दो ना मतलब मेल और फीमेल थे, एक का नाम था क्रेसिडा और एक का नाम था ट्रॉयलस। अब ट्रॉयलस जो था वो किंग जो था ट्रॉय का, प्राइम जिसका नाम था, उसका ये बेटा था ट्रॉयलस। और क्रेसिडा, क्रेसिडा जो थी ना ये एक आम सी यानी मामूली सी लड़की थी, वहाँ पर ट्रॉय में रहने वाली लड़की थी। तो इसके साथ ना ट्रॉयलस को प्यार हो जाता है। इन दोनों के दरमियान जो लव अफेयर था ना वो अरेंज करवाया था इसी आदमी ने। अब यहाँ पे फीस जो है ना उसके पास जो एक सिक्का है उसको वो ट्रायलस या फिर क्रेसिडा से कंपेयर कर रहा है और Viola से ना दूसरा सिक्का मांग रहा है जिसको इन दोनों में से वो एक नाम दे देगा और कह रहा है मतलब मेरे पास एक सिक्का है ना वो ट्रायलस या फिर क्रेसिडा हो सकता है, और ट्रायलस को क्रेसिडा के साथ या क्रेसिडा को ट्रायलस के साथ मिलाने के लिए ना, यानी मेरे पास एक सिक्का है और दूसरा सिक्का हासिल करने के लिए मैं क्या करूंगा कि लॉर्ड पेंडोरस ऑफ फिर्जिया जो है, जिस तरह से लॉर्ड पेंडोरस जो था
उसने इन दो कैरेक्टर्स के दरमियान लव अफेयर जो था वो अरेंज करवाया था। मैं भी ये जो मेरे पास एक सिक्का है ना, इसको इसको दूसरा सिक्का लेने के लिए मतलब इन दोनों के दरमियान जो लव अफेयर है वो अरेंज करवाऊंगा ताकि मेरे पास दो सिक्के हो जाएँ। तो Viola आगे से कहती है आई अंडरस्टैंड यू सर, यानी जनाब मैं तुम्हें समझ रही हूँ, तुम कहना क्या चाह रहे हो। टिस वेल बैग्ड, यानी ये जो तुम भीख मांग रहे हो ना, ये बहुत मतलब अच्छे अंदाज के अंदर तुम भीख मांग रहे हो, या मतलब मुझसे जो सिक्का मांग रहे हो ये बड़े मतलब शाही अंदाज के अंदर, या एक मतलब एक जो बहुत पुरानी कहानी है ग्रीक मिथोलॉजी की ट्रायलस और क्रेसिडा, उसका रेफरेंस दे के तुम मुझसे भीख मांग रहे हो, जो कि बड़ी कमाल की बात है, मतलब तुम बहुत एक ग्रेट रेफरेंस यूज़ कर रहे हो। तो फीस्ट आगे से कहता है the matter I hope is not great. तो फीस ना अब आगे से कह रहा है कि Cesario ये जो मैटर है ना भीख मांगने वाला, ये कोई इतना ग्रेट नहीं है जितना जितना तुमने ना इसको बना दिया है sir. Begging but a beggar, यानी मैं एक ऐसा भिखारी हूँ जो कि एक भिखारी ही मांग रहा हूँ। अब यहाँ पे ना इसको थोड़ा सा ना समझना ये कैसे मतलब स्टोरी चल रही है। फिर कहता है क्रेसिडा वॉज अ बैगर, क्योंकि क्रेसिडा जो थी वो भी एक बैगर थी। अच्छा, अब यहाँ पे ये जो इसने बात यूज़ की है ना क्रेसिडा वॉज अ बैगर, ये भी एक रेफरेंस है। किस चीज़ का रेफरेंस है ये मैं आपको बताता हूँ। फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर ना एक पोइट था, स्कॉट पोइट था, जिसका नाम था रॉबर्ट हेनरीसन। उसने ना एक पोइम लिखी थी जिसका नाम था द टेस्टमेंट ऑफ क्रेसिडा। अब ये जो पोइम थी ना, ये जो चौसर ने पोइम लिखी थी ना, जाफरी चौसर ने, ट्रायलस एंड क्रेसिडा, उसका ये सीक्वल था। सीक्वल कहते हैं मतलब उसका दूसरा पार्ट था। और इसके अंदर ना उसने दिखाया था क्योंकि जो मतलब अब स्टोरी अगर आप इसकी पढ़ेंगे ना, ट्रायलस और क्रेसिडा की जो ओरिजिनल स्टोरी है वो पढ़ेंगे तो क्रेसिडा जो थी ना उसने ट्रायलस को धोखा दे दिया था। धोखा क्या इन सेंस के मतलब पहले वो ट्रायलस से प्यार करती थी, बाद में जब वो मतलब ट्रॉय छोड़कर ग्रीक चली गई तो वहाँ पर जाकर वो जो ग्रीक एक वैरियर था, लेजेंड था जिसका नाम था डायमेटीज, उसके साथ वो प्यार में पड़ गई। तो इस तरह से उसने मतलब ट्रायलस को छोड़ दिया या धोखा दे दिया। तो वो धोखा देने की वजह से ना हेनरिसन जो था ना उसने अपनी पोइम के अंदर लिखा कि क्रेसिडा जो थी ना उसको पनिशमेंट मिली, यानी एक गॉड थी उसने उसको पनिश किया। और पनिश कैसे किया कि उसको ना लेप्रोसी जो बीमारी होती है ना, कोढ़ की जो बीमारी होती है वो दे दी, यानी वो उस बीमारी की वजह से ना वो भी एक भिखारी बन गई। क्रेसिडा जो थी वो एक भिखारी बन गई। तो उस चीज़ का ना यहाँ पे रेफरेंस यूज़ करते हुए फीस्ट कह रहा है कि मतलब Viola मैं तुमसे क्या कर रहा हूँ कि मैं ना तुमसे भीख मांग रहा हूँ, और भीख के अंदर ना मैं तुमसे एक भिखारी ही मांग रहा हूँ, मैं मतलब तुमसे एक सिक्का मांग रहा हूँ ना। अच्छा, अब यहाँ पे ना क्लियर करना, जो फीस्ट है ना उसके हाथ में जो सिक्का है उसको वो ट्रायलस कह रहा है, यानी वो जो सिक्का है उसको वो ट्रायलस कह रहा है, और जो सिक्का वो मांग रहा है Viola से उसको वो क्रेसिडा कह रहा है, यानी वो कह रहा है कि मेरे पास जो सिक्का है वो ट्रायलस है और मुझे क्रेसिडा चाहिए ट्रायलस के लिए। और यहाँ पे वो कह रहा है कि मैं एक भिखारी ही मांग रहा हूँ। अब यहाँ पे वो क्रेसिडा यानी जो सिक्का Viola के पास है, जो Viola उसको सिक्का देगी उसको वो एक भिखारी कह रहा है। क्यों कह रहा है उसका रेफरेंस मैंने आपको दे दिया स्टोरी के साथ कि मतलब क्रेसिडा जो होती है वो एक भिखारी बन जाती है, यानी उसको लेप्रोसी यानी कोढ़ की बीमारी हो जाती है, इसलिए वो कह रहा है कि मैं ना Viola तुमसे एक भिखारी ही मांग रहा हूँ, मतलब मैं कोई बड़ी चीज़ नहीं मांग रहा, मैं तुमसे एक भिखारी ही मांग रहा हूँ, इसलिए ये कोई इतना बड़ा मैटर नहीं है।
फिर ना फीस्ट कहता है my lady is within, यानी मेरी लेडी जो है वो अंदर है sir. I will conster to them whence you come, यानी मैं उनको बता दूंगा कि आप जो है वो कहाँ से आए हैं। वेंस का मतलब होता है वेयर। अच्छा, हु यू आर, आप कौन हैं, and what you would are out of my welkin, और आप क्या होंगे यहाँ पर आकर, मतलब आप क्या बताने वाले हैं, ये बात जो है ना ये मेरे वहमो गुमान में भी नहीं है। Out of my welkin, welkin अर्श को कहते हैं, यानी आसमान को। यानी पहले उसने कहा कि मैं ना अपनी लेडी को जाके बता दूंगा कि आप कहाँ से आए हैं और आप कौन हैं, लेकिन जो आपकी बात है ना कि आप क्या चाहते हैं, यहाँ पर आप क्या लेने आए हैं, ये वाली बात जो है ये मुझे बिल्कुल भी नहीं पता, यानी ये मेरे वहमो गुमान में भी नहीं है। आउट ऑफ माई वेलकन का मतलब है कि मतलब मेरा आसमान भी नहीं जानता कि आप यहाँ पर क्या लेने आए हैं। तो फिर कहता है I might say element but the word is overworn. अच्छा, इसका मतलब ये है कि अब ना वो अपने बारे में फीस्ट उसको ना कंफर्म कर रहा है Cesario को, यानी Viola को, कहता है कि सर मतलब Cesario, अगरचे मैं जो हूँ ना वो एलिमेंट, एलिमेंट यहाँ पे एलिमेंट का वैसे वर्डली मीनिंग होता है आसमान को ही कहते हैं एलिमेंट, लेकिन यहाँ पे एलिमेंट का मतलब, मतलब है नॉलेज, यानी इंटेलिजेंट होना। यानी कहता है कि अगरचे आपको ना मेरी बातों से लग रहा होगा कि मैं बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हूँ, लेकिन ये जो वर्ड है ना मेरे साथ, जो एलिमेंट का वर्ड जो है मतलब लगाया जाता है, जो इंटेलिजेंट का वर्ड लगाया जाता है मेरे साथ, ये ओवरवॉर्न है। ओवरवॉर्न का मतलब है यानी ये कुछ ज़्यादा ही अ, मतलब ख़राब सा वर्ड है, या फिर ये मेरे ऊपर सूट नहीं करता ये वर्ड, यानी मैं असल में इतना ज़्यादा इंटेलिजेंट नहीं हूँ जितना मुझे दिखाया जाता है। और ये कहकर एग्जैक्ट वो वहाँ से चला जाता है। अब Viola की लाइन है, वो कहती है this fellow's wise enough to play the fool, यानी अब उसकी तारीफ कर रही है Viola कि ये जो आदमी है ना, ये जो मतलब फूल है, ये जो जोकर है, ये एक जोकर होने के लिए बहुत ज़्यादा अक्लमंद इंसान है। मतलब एक जोकर होने के लिए ये बहुत ज़्यादा अक्लमंद है, क्योंकि जोकर अक्लमंद ही होते हैं, या फिर मतलब जिस तरह से जोकर जो होते हैं वो बातों को घुमाते हैं, तो इसलिए ना ये बहुत ज़्यादा वाइज है, ये बहुत ज़्यादा अक्लमंद है। And to do that well craves a kind of wit, और ये जो फूल वाला काम होता है ना, जिस तरह से फूल जो होता है वो बातें करता है, ये वाला काम वेल यानी अच्छी तरह से करने के लिए ना craves a kind of wit, यानी एक बहुत ज़हीन आदमी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एक बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट आदमी या एक अक्लमंद आदमी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Craves a kind of wit का मतलब है कि यानी एक अ, अकल जो है ना वो आपके पास होनी चाहिए इस तरह का फूल होने के लिए। He must observe their mood on whom he jest. फिर Viola कहती है कि ये जो मतलब फूल है ना, ये ना क्या करता होगा कि जिन लोगों के ऊपर ये मजाक करता होगा ना, जिन लोगों से जिस तरह से इसने मेरे साथ बात की, इस तरह से जिन लोगों के साथ ये बात करता होगा, ये उनके मूड को ऑब्जर्व करता होगा कि यानी अगले बंदे का किस तरह से मूड है, the quality of the persons, यानी वो अगला बंदा किस तरह का है, मतलब किस तरह की उसकी क्वालिटी है, एंड द टाइम, और किस टाइम वो उसके साथ मजाक कर रहा है, and like the haggard check at every feather that comes before his eye. और बिल्कुल एक हैगर्ड की तरह, हैगर्ड उकाब को कहते हैं, ईगल की तरह का जो परिंदा होता है ना उसको कहते हैं, यानी मे बी ये ईगल का ये एक नाम है, लेकिन हैगर्ड कहते हैं जो अनट्रेंड ईगल होता है, उकाब होता है ना, उसको कहते हैं haggard. That comes before his eye, यानी जिस तरह से एक उकाब जो होता है वो आसमान में उड़ते हुए उसके साम-, आंखों के सामने जो कोई भी
शिकार आता है, जो कोई भी परिंदा आता है, उस परिंदे को वो ऑब्जर्व करता है कि मतलब मुझे इसके ऊपर हमला करना है या नहीं। तो जिस तरह से वो एक ईगल ऑब्जर्व करता है ना अपने शिकार को आसमान में उड़ते हुए, उसी तरह से ये जो मतलब फूल है ना, ये भी अपना जिस बंदे के ऊपर भी ये मतलब अपनी फूलरी ट्राई करता है ना, उस बंदे की क्वालिटी को ऑब्जर्व करता है, टाइम को ऑब्जर्व करता है और उसके मूड को ऑब्जर्व करता है, इन सब चीज़ों को ऑब्जर्व करता है। This is the practice, यानी ये जो काम है ना ये एक प्रैक्टिस है, यानी ये जो फूल जो काम करता है ना, जो इसने काम सीखा हुआ है, ये प्रैक्टिस से ही आता है, वैसे नहीं आता। As full of labour as a wise man's art, जिस तरह से एक अक्लमंद आदमी होता है ना, उसकी जो जहानत होती है, उसकी जो इंटेलिजेंट होती है, वो भी प्रैक्टिस से आई होती है, मतलब उसने भी एक्सपीरियंस किया होता है और फिर ऑब्जर्व करके चीज़ों को वो अक्लमंद बना होता है। उसी तरह से ये जो फूल है इसका भी जो काम है वो भी इतनी ही ज़्यादा मेहनत वाला है जितनी ज़्यादा मेहनत वाला एक अक्लमंद आदमी का काम होता है। For folly that he wisely shows is fit, but wise man fully fallen quite taint their wit. अच्छा, फिर यहाँ पे ना Viola कह रही है कि इस तरह के जो फूल होते हैं ना, जो वाइजली वो शो करते हैं, मतलब एक अग-, अगर एक बेवकूफ़ बंदा है ना, वो अक्लमंद आदमियों की तरह बातें करेगा ना, तो वो उसको श-, मतलब फिट भी करती है, मतलब वो उसको सूट भी करती है। लेकिन अगर एक अक्लमंद आदमी है वो मतलब फुली फालन, वो मतलब फूल बन जाता है, तो अगर वो ऐसा करेगा ना तो उसकी जो अकल है ना, जो उसकी विट है, जो इंटेलिजेंट है, वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी या लोगों के सामने मतलब फीकी पड़ जाएगी। ये वो यहाँ पे Viola कह रही है। तो enter Sir Toby Belch and Sir Andrew Aguecheek, तो ये दोनों कैरेक्टर वहाँ पर आते हैं। तो Sir Toby कहता है सेव यू जेंटलमैन, फिर से सेव यू मतलब जिस तरह से ग्रीट करते हैं कि मतलब गॉड तुम्हें प्रोटेक्ट करे या सेव करे जेंटलमैन। तो Viola आगे से कहती है एंड यू सर, और आपको भी सर। तो Sir Andrew कहता है डाई वॉज गार्डे मॉन्सियर। अब Sir Andrew जो है ना वो अपना इंप्रेशन बनाने के लिए ना फ्रेंच में उससे कह रहा है, फ्रेंच के अंदर कह रहा है कि मतलब वही बात कह रहा है कि गॉड कीप यू सर, मतलब खुदा तुम्हें सलामत रखे, लेकिन फ्रेंच के अंदर। अब Viola जो है वो उसका मुंह तोड़ उसको जवाब देगी कि मुझे भी फ्रेंच आती है। वो कहती है एट वॉस ऑसी वाटर सर्वेटर, मतलब, and you also I am your servant.
तो Viola जो है वो आगे से कहती है कि खुदा आपको भी सलामत रखे और मैं आपका सर्वेंट हूँ सर। तो Sir Andrew कहता है I hope sir you are, यानी मुझे उम्मीद है कि हाँ तुम मेरे सर्वेंट हो, एंड I am yours, और मैं भी तुम्हारा सर्वेंट हूँ। अब I am yours का मतलब लिटरल मीनिंग ये नहीं है कि Sir Andrew कह रहा है कि मैं तुम्हारा सर्वेंट हूँ, मतलब ये एक रिस्पेक्ट शो करने का तरीका होता है ना कि उसने अगर आपको कहा है कि मतलब मैं तुम्हारा सर्वेंट हूँ तो उसके कहने से वो बन तो नहीं गया ना, अगर आप भी कह देंगे तो आप भी नहीं बन जाएंगे, तो इसलिए वो आगे से कह रहा है कि मतलब मैं भी आपका सर्वेंट हूँ। तो Sir Toby कहता है will you encounter the house, encounter मतलब अंदर आना, यानी कि आप घर के अंदर आएंगे। My niece is desirous you should enter, यानी मेरी नाइसी जो है भतीजी जो है वो डिजायरस, यानी उसकी ये डिज़ायर है, उसकी ये ख्वाहिश है कि आप अंदर आएँ। If you trade to be her, अगर आपका काम जो है वो मेरी भतीजी के साथ Olivia के साथ है ना, तो उसकी ना ये ख्वाहिश है कि आप ज़रूर अंदर आएँ। अच्छा, Viola आगे से कहती है
I am bound to your niece, यानी मेरा जो काम है वो आपकी नाइसी के साथ ही है, यानी मैं यहाँ पर आपकी नाइसी से ही मिलने के लिए आया हूँ सर। आई मीन मेरा मतलब है she is the list of my voyage, यानी वो मेरा जो मतलब माई वॉयज का मतलब वॉयज कहते हैं जर्नी को, यानी सफ़र को, यानी मेरा जो सफ़र है ना उसकी डेस्टिनेशन वही है। लिस्ट यानी डेस्टिनेशन, यानी मेरे जो सफ़र है उसकी डेस्टिनेशन या फिर मेरा सफ़र करने की जो मतलब रीज़न है, जो वजह है वो आपकी भतीजी ही है, मतलब मेरे यहाँ पर आने की वजह भी आपकी भतीजी है Olivia. तो Sir Toby कहता है test your legs. Test your legs का मतलब है कि यानी आप अपनी टांगों को थोड़ा सा ट्राई करें, मतलब चलने की कोशिश करें। अब यहाँ पे ना मतलब बातों ही बातों में ना एक तरह का मजाक जो है Sir Toby वो उसके साथ कर रहा है कि जैसे मतलब उसको ऐसे शो कर रहा है कि जैसे उसकी टांगें काम नहीं करती और उसको कह रहा है कि मतलब हाँ आप चलने की कोशिश करें थोड़ा सा sir, put them to motion, यानी अपनी टांगों को हरकत देने की कोशिश करें, ये चलेंगी ज़रूर चलेंगी, आप मेरे साथ चलें। अब Viola जो है वो भी आगे से चालाक है, वो भी इस बात का जवाब देगी। वो आगे से कहती है my legs do better understand me, यानी Sir Toby मेरी टांगें जो है ना वो मुझे बहुत अच्छे से समझती हैं, या फिर मैं अपनी टांगों को बहुत अच्छे से समझती हूँ, then I understand what you mean by bidding me test my hack. यानी वो कहती है कि Sir Toby आपने जो मुझे यहाँ पे कहा है ना कि टेस्ट माई लेग्स, ये जो आपने लाइन यूज़ की है और ये लाइन यूज़ करके आप क्या मीनिंग कह रहे थे, मतलब आप क्या ये वर्ड यूज़ करने का क्या मतलब था, इस बात को जो मैं समझती हूँ ना इससे ज़्यादा मेरी टांगें जो हैं वो मेरी बात को समझती हैं या मुझे समझती हैं, यानी मैं अपनी टांगों को इस्तेमाल कर सकती हूँ, आप मुझे ये ना कहें। तो Sir Toby कहता है I mean to go sir to enter. अब थोड़ा सा पोलाइट हो रहा है Sir Toby कहता है मतलब मेरा मतलब था कि आप अंदर चलें, मतलब अंदर तो चलें आप। तो Viola आगे से कहती है I will answer you with gait and entrance but we are prevented. अच्छा अब Viola कहती है कि मतलब जवाब तो बहुत अच्छा है मेरे पास, मतलब मैं चलते चलते तुम्हें जवाब देना चाहती हूँ। एंट्रेंस यानी चलते चलते, गेट का मतलब है चलते चलते वॉक करते हुए, एंड एंट्रेंस, एंट्रेंस यानी गेट में एंटर होते हुए मैं तुम्हें जवाब तो दूंगी, लेकिन बट वी आर प्रिवेंटेड, लेकिन रुको अब मैं तुम्हें जवाब नहीं दे सकती या फिर तुम भी मेरे साथ बात नहीं कर सकते क्योंकि जिससे मिलने के लिए हम जा रहे हैं वो तो सामने ही आ रही है। मतलब उन्होंने Olivia को आते हुए देख लिया तो इसलिए वो रुक गए। तो enter Olivia and Maria, Olivia और मारिया जो है वो एंटर होते हैं। तो उन, उस, उनको देख के ना Viola कहती है मोस्ट एक्सीलेंट अकम्प्लिश्ड लेडी, यानी एज सबसे ज़्यादा एक्सीलेंट और अकम्प्लिश्ड यानी कामयाब, यानी हर तरह से कामयाब lady. The heavens rain odours on you, यानी आसमान की जो मतलब बारिश है ना वो ऑर्डर्स ऑन यू, यानी आसमान की जो रहमत वाली ब्लेसिंग्स है ना वो आपके ऊपर आ जाएं। ऑर्डर्स यानी स्मेल्स, यानी उनकी जो स्मेल है आसमान वाली जो बारिश है उसकी स्मेल आपके ऊपर आ जाए। तो Sir Andrew कहता है that youth's a rare courtier, यानी ये जो यूथ है, यूथ यहाँ पे वो Viola को कह रहा है जो कि Cesario बन के आई है। तो Sir Andrew कह रहा है कि ये जो मतलब लड़का है ना Cesario, ये कमाल का कॉर्टियर है, यानी कॉर्टियर यानी दरबार में बैठने वाला, यानी ये कमाल का दरबारी है। रेन ऑर्डर्स, वेल अच्छा ये जो वर्ड यूज़ कर रहा है ना रेन ऑर्डर्स, कितना कमाल का वर्ड है, यानी कहता है मुझे क्यों नहीं ऐसे वर्ड आते। तो Viola आगे से कहती है।
My matter hath no voice lady but to your own most pregnant and vouchsafed ear. अच्छा, मेरा जो मैटर है ना, जिस काम के लिए मैं यहाँ पर आया हूँ, उसको, उसके ना कोई वॉइस नहीं है, मतलब वो मैं किसी को नहीं सुना सकता lady, but to your own most pregnant and vouchsafed ear, यानी आपके जो प्रेग्नेंट, प्रेग्नेंट यानी, अ, जो काइंड, जो मतलब, अ, कान है, सबकी बात सुनने वाले जो कान है, एंड वॉकसेफ्ड, वॉकसेफ्ड का मतलब है केयरफुली सुनने वाले जो कान है, यानी आपके जो कान हैं जो कि बहुत ज़्यादा काइंड है और केयरफुली सुनने वाले कान हैं, उन कानों के अलावा मैं जो यहाँ पे जिस काम के लिए आया हूँ ना, वो काम मैं किसी को नहीं बता सकता। तो Sir Andrew कहता है ऑर्डर्स, प्रेग्नेंट्स एंड वॉकसेफ्ट, यानी कैसे कैसे वर्ड यूज़ कर रहा है, जैसे order, pregnant, vouchsafed, I will get them all three already. कहता है हाँ अब मैंने इन तीनों वर्ड्स को यू, मतलब, अ, समझ लिया है या फिर प्रिपेयर कर लिया है, अगली बार मैं भी इन, जब भी मुझे मौका मिलेगा मैं भी इन तीनों वर्ड्स को यूज़ करूँगा। यानी उसने नोट कर लिया Sir Andrew ने कि ये जिस तरह के वर्ड यूज़ करता है ना, मैं भी इस तरह के वर्ड्स यूज़ करूँगा। तो Olivia कहती है let the garden door be shut, यानी ये जो गार्डन है जहाँ पर हम खड़े हैं इसके दरवाजे जो हैं उनको बंद कर दिया जाए, and leave me to my hearing, और ये जो यहाँ पे मतलब यूथ जो है, ये जो मतलब Cesario यहाँ पे मुझसे मिलने के लिए आया है, मुझे इसके साथ अकेला छोड़ दिया जाए, मतलब यहाँ पे वो, अ, सबको जाने के लिए कह रही है। Exeunt Sir Toby, Sir Andrew and Maria, तो ये तीनों वहाँ से चले गए। तो जब सब लोग वहाँ से चले जाते हैं ना, तो Olivia कहती है give me your hand sir, यानी Viola को कह रही है कि मतलब, अ, Cesario अपना हाथ मुझे दो। तो Viola से कहती है my duty madam and most humble service. तो Viola जो होती है वो खुशी खुशी उसको अपना हाथ दे देती है और कहती है मतलब मैडम ये मेरी ड्यूटी है और मेरी मतलब एक हम्बल सर्विस है, मतलब ये मेरा फ़र्ज़ है कि मैं आपकी बात मानूँ और ये ले मतलब मेरा हाथ। तो Olivia कहती है व्हाट इज़ योर नेम, यानी तुम्हारा नाम क्या है। तो Viola कहती है Cesario is your servant's name fair princess, यानी ए खूबसूरत प्रिंसेस आपके सर्वेंट का नाम Cesario है, यानी मेरा नाम Cesario है। तो Olivia कहती है माय सर्वेंट सर, यानी क्या तुमने कहा कि मतलब तुम मेरे सर्वेंट हो। It was never merry world since lowly feigning was called compliment. Lowly का मतलब है हम्बलनेस और फेनिंग का मतलब होता है कमज़ोर, लेकिन यहाँ पे मतलब है फेक, यानी fake humbleness was called compliment. अच्छा, it was never merry world, यानी ये दुनिया जो है ना वो कभी भी खुश नहीं हुई जब भी किसी आदमी ने जो मतलब एक, अ, नकली या फेक हम्बलनेस जो होती है ना वो एक कॉम्प्लीमेंट के तौर पर शो करता है। यानी ये दुनिया जो है ना ये कभी भी उस टाइम खुश नहीं हुई जब कोई भी आदमी जो होता है वो अपनी फेक हम्बलनेस को अपनी कॉर्टेसी यानी अच्छा बिहेवियर शो करता है। अच्छा, you are servant to the Count Orsino, यानी तुम जो हो ना वो काउंट Orsino के सर्वेंट हो। तो Viola आगे से कहती है and he is yours and his must needs be yours, यानी Olivia से कह रही है कि Olivia मैडम आपने कहा ना कि मैं काउंट Orsino जो है उसका सर्वेंट हूँ, तो वो जो काउंट Orsino है वो आपका सर्वेंट है, यानी वो आपका सर्वेंट बनने के लिए तैयार है। And his must needs be yours, और जो कुछ भी उसका है वो अब आपका ही है। और servant servant is your servant madam, और आपका जो सर्वेंट है काउंट Orsino उसका जो सर्वेंट आगे है मैं, मतलब Cesario जो कि मैं उसका और सर्वेंट हूँ, वो अब आपका सर्वेंट है मैडम, ये वो यहाँ पे कह रहा है। तो Olivia फिर कहती है for him I think not on him, यानी जहाँ तक काउंट Orsino की बात है ना, मैं उसके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचती। फॉर हिज थॉट्स, कि उसके जो ख्याल है ना, would they were blanks rather than filled with me, यानी मैं ख्वाहिश करती हूँ कि काश उसके जो ख्याल है ना, जो कि वो अपने मतलब ड्रीम्स के अंदर या मतलब ख्यालों के अंदर मुझे सोचता है, काश उसके ख्यालों के अंदर मेरी जगह ना मतलब ब्लैंक्स पेजेस होते हैं, मतलब जिस तरह से साफ पेजेस होते हैं ना जिनके ऊपर कुछ नहीं लिखा होता, काश उसके दिमाग दिमाग के अंदर जो मेरी पिक्चर्स बनी हुई हैं, मेरे बारे में जो वो सोचता है, वो सारी थिंकिंग्स के अलावा ना उसका दिमाग ब्लैंक होता। तो Viola आगे से कहती है madam I come to whet your gentle thoughts on his behalf. Whet का मतलब है बढ़ाना। तो Viola आगे से कहती है कि मैडम मैं ना यहाँ पे इसलिए आया हूँ कि मेरा जो मालिक है ना, उसके जो जेंटल थॉट्स हैं, आपके लिए जो भले ख्याल हैं, उनको उसके बिहाफ के ऊपर आपको मैं बताने के लिए आया हूँ, या फिर उनको और ज़्यादा मतलब अच्छा दिखाने के लिए मैं यहाँ पर आपके सामने आया हूँ। तो Olivia कहती है ओ बाय योर लीव, यानी मतलब ऐसे Cesario अगर तुम्हारी इजाज़त हो तो आई प्रे यू, मैं तुमसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि I bade you never speak again of him, यानी मैं तुमसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि अब तुमने ना अपने मालिक ड्यूक Orsino के बारे में बिल्कुल भी बात नहीं करनी। बट लेकिन would you undertake another suit, या फिर तो अगर तुम किसी और की बातें जो है वो मनवाने के लिए यहाँ पर आए हो ना, I had rather hear you to solicit that than music from the spheres. आसमान का या फिर एंजल्स का जो म्यूजिक होता है उसको सुनने से ज़्यादा तुम्हारी वो बातें सुनना ज़्यादा पसंद करूँगी बजाय इसके कि मैं ड्यूक Orsino की बातें सुनूँ। यानी एंजल्स का गाना सुनने की बजाय, आसमान से जो एंजल्स आए होंगे उनका गाना सुनने की बजाय कि मतलब वो कितना इंपॉर्टेंट होगा गाना, वो गाना भी छोड़ करना मैं तुम्हारी वो बात सुनने के लिए तैयार हूँ, बस तुमने ड्यूक Orsino की बात नहीं करनी। तो Viola आगे से कहती है डियर लेडी, अब यहाँ पे ना Viola अपनी बात स्टार्ट करने लगी, कहती है डियर लेडी, अभी उसने इतना ही कहा है, वो ना जो Olivia होती है वो उसको फिर से रोक देती है। Olivia कहती है गिव मी लीव, यानी मुझे माफ़ करना, बिसीच यू, यानी मैं तुमसे रिक्वेस्ट करती हूँ, यानी मैं तुमसे रिक्वेस्ट करती हूँ Cesario कि मुझे इजाज़त दो। आई डिड सेंड, अब यहाँ पे वो बताएगी कि मैंने पहले क्या किया तुम्हारे साथ, यानी आई डिड सेंड, मैंने सेंड किया था, यानी मैंने तुम्हारे पीछे भेजा था। After the last enchantment you did here, यानी तुमने यहाँ पर आखिरी बार जब तुम आए थे और तुमने मेरे ऊपर जो जादू किया था ना, अब यहाँ पे इंचेंटमेंट का वर्ड वो इसलिए यूज़ कर रही है क्योंकि वो उसके प्यार में पड़ चुकी है और वो कह रही है कि आखिरी बार जब तुम आए थे तुमने मेरे ऊपर जादू किया था, और आखिरी बार जब तुम मेरे ऊपर जादू कर गए करके गए थे ना, मैंने तुम्हारे पीछे भेजा था किसको, a ring in chase of you, तुम्हारे पीछे ना एक अंगूठी भेजी थी जो कि तुम्हारे पास आई थी। सो डिड आई अब्यूज़, तो इसलिए मैंने क्या किया कि मैंने तुम तुम्हें भी अब्यूज़ किया, यानी तुम्हारी भी बेइज्जती की, माई सेल्फ अपनी भी बेइज्जती की, माई सर्वेंट और मेरा जो सर्वेंट था जो कि वो रिंग तुम्हारे पास लेकर आया, यानी मेलवोलियो की बात कर रही है, उसकी भी बेइज्जती की। And I fear me you.
और मुझे डर है कि तुम जो हो ना under your hard construction must I sit, यानी तुम्हारी जो हार्ड कंस्ट्रक्शन है कि तुमने मेरे बारे में क्या सोचा होगा, कितने मतलब हार्ड वर्ड्स यूज़ किए होंगे अपने दिमाग के अंदर मेरे बारे में, जब मैंने वो रिंग्स जो है अपने नौकर मेलवोलियो के हाथ तुम्हारे पास भेजी तो तुमने मेरे बारे में जो सोचा होगा ना उसको यहाँ पे वो कह रही है हार्ड कंस्ट्रक्शन, यानी तुमने मेरे बारे में जो हार्ड कंस्ट्रक्शन अपने दिमाग में बनाई होगी उसके सामने मुझे अब बैठना होगा, यानी मुझे उसको सोच के सामने सोचते हुए कि तुमने मेरे बारे में कुछ ना कुछ बुरा सोचा होगा जब मैंने तुम्हारे साथ ये किया, तो ये सब कुछ सोचते हुए ना तुम्हारी इस सोच के सामने मुझे अब बैठना होगा, यानी मुझे इस चीज़ को फेस करना होगा। To force that on you, यानी मैंने तुम्हारे ऊपर जो चीज़ थोपी, यानी वो रिंग जो थी वो तुम्हारी थी भी नहीं, मैंने तुम्हारे ऊपर फोर्स किया। इन अ शेमफुल कनिंग, यानी एक आ, मतलब शेमफुल वे के अंदर, यानी एक ऐसी कनिंग के अंदर, एक ऐसी चालाकी के अंदर जिस पे जिसके ऊपर मैं बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हूँ, उसके साथ मैंने मतलब तुम्हारे साथ जो तुम्हें फोर्स किया, which you knew none of yours, यानी वो उस अंगूठी के साथ जो कि तुम्हारी बिल्कुल थी भी नहीं, जिसको तुम जानते भी नहीं थे। व्हाट माइट यू थिंक, यानी अब तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो। मैं दोबारा यहाँ पे बताता हूँ आपको। वो कहती है कि तुम जो हो ना, जिसने मेरे बारे में हार्ड कंस्ट्रक्शन अपने दिमाग में बनाई हुई है, मतलब जो बड़े बड़े ख्याल हैं, मतलब पता नहीं मतलब तुमने क्या सोचा होगा मेरे बारे में, वो जो तुमने अपने दिमाग में बनाए हुए हैं ना ख्याल, उन ख्यालों के सामने अब मुझे बैठना होगा। और मैंने जो तुम्हें फोर्स किया था एक मतलब ऐसे चालाकी के साथ जिसके ऊपर मैं शर्मिंदा हूँ, एक ऐसी चीज़ के साथ जिसको तुम जानते भी नहीं थे, तो मैं बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हूँ। अब तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो। Have you not set mine honour at the stake
and baited it with all the unmuzzled thoughts that tyrannous heart can think. अच्छा, कहती है कि मतलब जब मैंने तुम्हारे साथ ये अंगूठे वाला मजाक किया तो क्या तुमने ऐसा किया कि मेरी जो इज्जत थी, मतलब माइन ऑनर, उसको क्या किया एट द स्टेक. स्टेक वैसे मतलब दाव पर लगाना भी होता है, लेकिन यहाँ पे स्टेक का मतलब है छड़ी के साथ बांधना, यानी क्या तुमने मेरी इज्जत जो थी उसको जिस तरह से वो बियर बेटिंग वाला खेल है उसके अंदर रीछ को एक छड़ी के साथ बांध दिया जाता है और उसके ऊपर कुत्ते छोड़ दिए जाते हैं, तो क्या तुमने उसी रीछ की तरह जिस तरह से उस रीछ को बांधा जाता है मतलब छड़ी के साथ, क्या तुमने मेरी जो इज्जत थी उसको भी छड़ी के साथ बांध दिया और फिर बेटेड यानी एक चारा जो था वो छोड़ा, with all the unmuzzled thoughts, यानी तुम्हारे जो थॉट्स थे जो कि अनमजल्ड थे। मजल का मतलब होता है कि मतलब रिस्ट्रेन, जिसको रोका गया हो, या जिस तरह से मतलब डॉग के मुंह के ऊपर पट्टी लगाई जाती है ना उसका मुंह बंद करने के लिए, उसको मजल कहते हैं। लेकिन अनमजल का मतलब है यानी जब वो पट्टी हटा दी जाए, और थॉट्स का मतलब है यानी ऐसे थॉट्स जो कि मतलब अब छुपाए ना हो, जिनको छुप मतलब ना छुपाया गया हो, जो कि साफ साफ नज़र आ रहे हों, उन थॉट्स के साथ जो कि एक जालिम आदमी अपने दिल के अंदर सोचता है। क्या तुमने मतलब मेरी इज्जत जो थी उसको दाव पर लगा दिया, क्या तुमने ऐसा किया? अब ये तो इसका लिटरल मीनिंग हो गया। इसका जो दूसरा मीनिंग है ना वो ये यहाँ पे बनता है।
इसका जो दूसरा मीनिंग है ना वो वही बियर बेटिंग वाली एग्जांपल यूज़ करते हुए इसका दूसरा मीनिंग है। वो कहती है कि क्या तुमने मेरे जो मतलब इज्जत थी, अब यहाँ पे ऑनर जो है ना उसको वो बियर के साथ कंपेयर कर रही है, जिस तरह से रीछ को मतलब छड़ी के साथ बांध दिया जाता है उसी तरह से क्या तुमने मेरी इज्जत को छड़ी के साथ बांध दिया और फिर बेटेड यानी चारे के तौर पर मेरी इज्जत जो थी, मतलब जिस तरह से एक रीछ को बांधा होता है उसके उसको चारा बना के, मतलब मेरी इज्जत को चारा बनाया, और जो अनमजल थॉट्स थे, यानी अब अनमजल थॉट्स यहाँ पे है वो जो कुत्ते छोड़े जाते हैं बियर के ऊपर, उनको यहाँ पे वो कह रही है कि जिस तरह से वो जो मतलब अनमजल्ड यानी जिनके मुंह पर, मुंह के ऊपर कपड़ा नहीं होता, वो जो जंगली कुत्ते होते हैं वो रीछ के ऊपर छोड़ दिए जाते हैं, क्या तुमने उसी तरह से मेरे उन ख्याल ख्यालों को छड़ी के साथ बांध कर उन कुत्तों को मतलब मेरे मतलब जो इज्जत थी उसके ऊपर छोड़ दिया, मतलब क्या तुमने मेरी इज्जत की जो धज्जियाँ थी वो उड़ा दी, मतलब क्या तुमने अपने दिमाग से मेरी इज्जत जो थी वो निकाल दी, क्या सोचते हो तुम इस बारे में। फिर कहती है to one of your receiving enough is shown, यानी to one of your receiving, receiving का मतलब है इंटेलिजेंट, यानी तुम्हारे जैसा जो इंटेलिजेंट बंदा है ना उसको एक बात समझने के लिए जितनी बात की ज़रूरत होती है ना, मैंने वो बात तुम्हें बता दी है। इनफ इज़ शोन का मतलब है कि मैंने तुम्हें जितना बताना था ना वो बता दिया है। A cypress not a bosom hideth my heart, यानी मेरा अब जो दिल है ना वो मैंने तुम्हारे सामने रख दिया है, यानी मेरा दिल जो है वो तुमसे नहीं छुपा हुआ, यानी वैसे जो मेरा दिल है नॉट अ बॉसम, यानी मेरा दिल जो है वो मेरे सीने के अंदर है, यानी अगर तुम पहले देखोगे ना मेरी चेस्ट जो है मतलब मेरा सीना जो है वो तुम्हें नज़र आएगा और उसके अंदर मेरा दिल है, लेकिन मैंने अब क्या किया है कि मैंने अपने दिल को ना तुम्हारे सामने कर दिया है। कैसे? अ साइप्रस। अब साइप्रस एक फैब्रिक होता है जो कि ट्रांसपेरेंट होता है, यानी उसके आर पार आप देख सकते हैं। तो वो कहती है मेरा दिल जो है ना वो तुम्हारे लिए ट्रांसपेरेंट हो चुका है। साइप्रस जो है ना ये, ये मतलब दरख्त की जो पत्तियां होती हैं ना उसको भी कहते हैं, साइप्रस एक ट्री होता है उसके पत्तों को कहते हैं। तो जिस तरह से साइप्रस का ट्री होता है उसकी पत्तियां रखी जाती हैं मरने वाले के ऊपर, तो उसी तरह से वो कह रही है कि मेरा दिल जो है ना वो तुम्हारे सामने अब डेड हो चुका है, या फिर वो एक ट्रांसपेरेंट फैब्रिक की तरह है, और मेरे दिल के आगे ना मैंने तुम्हारे लिए बोजम नहीं रखा बल्कि उसको साफ साफ तुम्हें दिखा दिया है कि मेरे दिल के अंदर क्या है। So let me hear you speak, अब मुझे बताओ तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो। वायला आगे से कहती है आई पिटी यू, यानी मुझे आप पर ना बहुत ज़्यादा रहम आ रहा है Olivia. तो Olivia आगे से कहती है that's a degree to love, यानी अगर तुम्हें मुझ मुझ पर रहम आ रहा है ये तो प्यार की निशानी है, यानी तुम मुझसे प्यार करते हो। तो वायला आगे से कहती है नो नॉट अ ग्राइज, यानी नहीं मैं आपसे प्यार नहीं करता, नॉट अ ग्राइज यानी मैं तो एक स्टेप, ग्राइज का मतलब है स्टेप, यानी मैं बिल्कुल थोड़ा सा भी आपसे प्यार नहीं करता। For it is a vulgar proof, vulgar vulgar जो वर्ड होता है इसका मतलब होता है मतलब जो चीज़ साफ साफ नज़र आ रही हो। नेकड, नेकड के वर्ड के लिए भी वल्गर का वर्ड जो यूज़ किया जाता है, यानी बगैर कपड़ों के। वल्गर का मतलब भी है साफ साफ नज़र आना, तो यहाँ पे वल्गर का मतलब है कि मतलब एक आम जो बात होती है ना, मतलब कॉमन जो सेइंग होती है उसको यहाँ पे वो कह रहा है कि मतलब ये जो बात मैंने की है ना कि मुझे आप पर रहम आ रहा है, ये तो एक आम बात है जो कि कोई भी आदमी जो होता है उसको दूसरे आदमी पर रहम आ सकता है, तो ये तो एक आम सी बात है, मतलब एक वल, वल्गर प्रूफ है कि मतलब मुझे आप पर रहम आ रहा है। That very oft we pity enemies, क्योंकि हम कई बार अपने दुश्मनों के ऊपर रहम खाते हैं। तो Olivia जवाब में कहती है वाई, अगर ऐसा है देन मी थिंक्स, तो मैं सोचती हूँ कि it is time to smile again, तो मुझे स्माइल करना चाहिए, यानी अगर ऐसा है ना कि तुम्हें मुझ पर रहम आ रहा है और तुम मुझसे प्यार भी नहीं करते तो मुझे ना स्माइल करना चाहिए। मुझे स्माइल क्यों करना चाहिए? अब यहाँ पे स्माइल वाली बात उसने इसलिए कही है कि वो कहना चाह रही है कि मुझे खुशी है कि मुझे एक ऐसे बंदे ने रिजेक्ट किया है कि मतलब जिसको मैं प्यार करती थी। अच्छा, ओ वर्ल्ड, फिर कहती है ए दुनिया वालों या ए दुनिया, हाउ एप्ट, एप्ट का मतलब होता है appropriate, the poor are to be proud, यानी एक गरीब आदमी जो होता है ना वो उसके लिए मतलब प्राउड होना कितना आसान होता है, कितना अप्रोप्रिएट होता है। मतलब एक बंदा जो है उसके पास अगर कोई चीज़ नहीं है ना तो वो उसके बारे में इमेजिन कर करता है और उस उसके लिए ना इमेजिन करना बहुत आसान होता है। तो यहाँ पे वो ये कह रही है कि एक बंदा जो है, अगर एक गरीब आदमी जो है उसके लिए प्राउड करना बहुत ज़्यादा आसान होता है कि मेरे पास सब कुछ है, क्योंकि उसके पास कुछ भी नहीं होता, लेकिन वो ड्रीम तो देख सकता है ना। तो उसी तरह से वो कह रही है कि मैं भी प्राउड कर सकती हूँ कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ, चाहे तुम मुझसे प्यार करो या ना करो। If one should be a prey, यानी अगर हमें किसी का चारा ही बनना है ना, किसी का शिकार ही बनना है, how much the better to fall before the lion than the wolf. तो अच्छा होगा कि हम एक मतलब लायन जो है उसका शिकार बने, ना कि एक वुल्फ का, यानी ना कि एक भेड़िए का। यानी भेड़िया जो होता है वो चीर फाड़ ज़्यादा करता है या वो मतलब थोड़ा सा ज़्यादा मतलब भयानक तरीके के साथ अपने शिकार को ट्रीट करता है, और लायन जो होता है वो मे बी फिर भी किसी तरह से मतलब एक जेंटल बिहेवियर जो होता है ना वो अपने शिकार के लिए शो करता है। तो इसलिए Olivia कह रही है कि ये मतलब हमें ये करना चाहिए कि अगर हम किसी का शिकार भी बन रहे हैं ना तो हमें मतलब लायन का शिकार बनना ज़्यादा पसंद करना चाहिए, ना कि वुल्फ का। मतलब यहाँ पे वो ये कहना चाह रही है कि मुझे खुशी है कि मुझे उस बंदे ने रिजेक्ट किया है कि जिसको मैं प्यार करती थी, ना कि उस बंदे ने जिसको मैं प्यार नहीं करती थी। मतलब मेरे लिए उस बंदे से रिजेक्ट होना ज़्यादा अच्छा है कि जिससे मैं प्यार करती थी, ना कि उस बंदे से जिसको मैं प्यार भी ना करती हूँ। तो इतने में क्या होता है कि क्लॉक स्ट्राइक, अब Olivia की जो घड़ी होती है उसके बजने की आवाज़ आती है। तो Olivia फिर कहती है the clock upbraids me with a waste of time. अब अपब्रेड्स का मतलब होता है रिब्यूक करना, बुरा भला कहना। तो Olivia कहती है कि ये जो क्लॉक है ना ये भी अब मुझे गालियां दे रहा है, मुझे बुरा भला कह रहा है कि मैं अपना टाइम ज़ाया कर रही हूँ। Be not afraid good youth, फिर कहती है क्या मतलब Cesario, ए नौजवान लड़के, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है। I will not have you, यानी मैं तुम्हारा पीछा अब नहीं करूंगी। एंड येट, और अगरचे, when wit and youth is come to harvest, इस लाइन का मतलब है कि जब तुम मतलब नौजवान हो जाओगे, जब तुम पूरी तरह से मतलब जवान हो जाओगे, शादी के काबिल हो जाओगे ना, विट एंड यूथ यानी जब तुम्हारी अकल और यूथ जो है ना वो हार्वेस्ट करने के लिए, यानी वो एक नया इंडिविजुअल प्रोड्यूस करने के लिए, रिप्रोड्यूस करने के लिए, यानी तुम तुम्हें एक और इंडिविजुअल की ज़रूरत होगी रिप्रोड्यूस करने के लिए, तो उसकी जब तुम्हें ज़रूरत होगी, यानी जब तुम मैच्योर हो जाओगे ना, your wife is like to reap a proper man, तो तुम्हारी जो बीवी होगी ना वो एक ऐसे आदमी को रीप करेगी, मतलब एक, अब रीप का वर्ड जो होता है इसका मतलब होता है काटना, यानी जो फसल काटते हैं ना, तो फसल अगर अच्छी है तो मतलब एक आदमी जो है उसने अच्छी फसल काटी है। तो यहाँ पे वो ये कह रही है कि तुम्हारी वाइफ जो होगी ना वो जो जो भी तुमसे शादी करेगी ना वो एक ऐसी औरत होगी जिसने एक अच्छी फसल काटी होगी, यानी जिसको एक प्रॉपर मैन मिला होगा, जिसको एक हैंडसम आदमी मिला होगा। अच्छा, there lies your way due west, यानी अब तुम जा सकते हो, वो रहा तुम्हारा रास्ता ड्यू वेस्ट यानी वेस्ट की तरफ। तो Viola आगे से कहती है देन वेस्टवर्ड हो। अब ये जो वर्ड है ना ये वो वर्ड है जो कि उस टाइम के अंदर रिवर थेम्स जो था ना ये बहुत फेमस रिवर है। अब उस टाइम के अंदर ना एक बहुत ही फेमस रिवर था इंग्लैंड के अंदर जिसको रिवर थेम्स कहते थे, उसके मतलब उस रिवर के अंदर जो कश्ती वाला आदमी होता था ना, जो कि सवारियों को इधर से उधर लेकर जाता था, तो वो जब मतलब सवारियों को लेकर जाता था ना, जो जब उसने वेस्ट की तरफ जाना होता था जहाँ पर सूरज होता था वो गुरूब होता था, तो वो सवारियों को ऐसे ही कहता था वेस्टवर्ड हो, मतलब इस तरह से वो पुकारता था या चिल्ला कर कहता था। अच्छा, अब यहाँ पे ना मैं आपको एक सिंपल एग्जाम्पल से समझाता हूँ कि अगर आपने किसी भी मतलब सफ़र करना है ना, बस में सफ़र करना है या किसी भी जगह पर जाना है, तो अगर आप अड्डे पर जाते हैं, वहाँ पर आपने किसी बस में बैठना है, तो ड्राइवर जो होता है ना वो आपको आवाज़ दे के कह रहा होता है कि मतलब लाहौर वाले, कराची वाले, फैसलाबाद वाले, इस तरह से। तो यहाँ पे वही एग्जांपल दी जा रही है कि ये वो वाला वर्ड है जो कि रिवर थेम्स जो होता है ना, उसमें जो कश्ती वाला आदमी होता है वो इस तरह से सवारियों को बुलाता है कि मतलब वेस्ट वर्ड जिसने जाना है आ जाओ। तो उसी तरह का वर्ड वायला ने यूज़ किया है कि अब मैं वेस्ट वर्ड जा रहा हूँ। फिर वायला कहती है कि grace and good disposition attend your ladyship. अब यहाँ पे ना वायला जो है ना वो दुआ दे रही है Olivia को कि खुदा करे कि मतलब ग्रेस यानी आप खूबसूरत रहें और गुड डिस्पोजिशन आपका बिहेवियर भी अच्छा रहे, अटेंड योर लेडीशिप यानी आप जो हो ना वो हमेशा अच्छी रहें और खूबसूरत रहें। You'll nothing madam to my lord by me, यानी मेरी मैडम क्या आपके पास कोई भी पैगाम नहीं है जो कि आप मेरे थ्रू मेरे लॉर्ड को देना चाहेंगी। तो Olivia आगे से कहती है स्टे, रुको दो मिनट, आई प्रीति मैं तुमसे रिक्वेस्ट करती हूँ, tell me what you thinks of me, यानी मुझे बताओ तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो। तो वायला आगे से कहती है that you do think you are not what you are, यानी मैं ना आपके बारे में ये सोचता हूँ कि आप समझती हैं कि आप वो बिल्कुल भी नहीं हैं जो कि आप हैं। तो Olivia आगे से कहती है if I think so I think the same of you. तो Olivia कहती है कि अगर तुम मेरे बारे में ये सोचते हो ना कि मैं वो बिल्कुल भी नहीं हूँ जो कि मैं हूँ, तो मैं भी तुम्हारे बारे में यही सोचती हूँ कि तुम वो बिल्कुल भी नहीं हो जो कि तुम हो। तो वायला आगे से कहती है देन थिंक यू राइट, तो आप सोचें कि फिर आप सही सोच रही हैं कि मतलब मैं वो वो बिल्कुल भी नहीं हूँ जो कि मैं हूँ। अब यहाँ पे फिर से वो आयरनी क्रिएट कर रही है क्योंकि वायला जो है वो Cesario बनी हुई है और वो एक लड़का बनी हुई है, लेकिन रियलिटी में वो एक लड़की है। तो यहाँ पे वो अपनी रियलिटी अब यहाँ पे बातों बातों में बता रही है। कहती है I am not what I am, यानी मैं वो बिल्कुल भी नहीं हूँ जो कि आप सोच रही हैं। अच्छा, Olivia आगे से कहती है I would you were as I would have you be. Olivia आगे से कहती है कि मेरी ख्वाहिश है कि काश तुम वैसे होते जैसे मैं तुमसे चाहती हूँ। Olivia जो है ना उसको तो नहीं पता कि वो बातों बातों में सच कह रही है। Olivia कहती है, अब Olivia तो ये सोच रही है ना कि काश तुम मतलब एक नौकर ना होते बल्कि एक मतलब राजकुमार होते या एक Orsino की तरह ही एक ड्यूक होते ताकि मैं तुमसे शादी करती। तो ये यहाँ पे Olivia कह रही है कि काश तुम मतलब एक नौकर ना होते बल्कि एक अमीर आदमी होते या ड्यूक होते। तो Viola आगे से कहती है would it be better madam than I am. Viola ना अब उससे कह रही है कि मैडम मुझे ये बताएं कि आप जो अब मुझे कह रही हैं कि काश मैं वो होता जो कि मैं अब नहीं हूँ, तो क्या अगर मैं वो बन जाता जो आप सोच रही हैं कि मैं होता, तो क्या वो बनने के बाद मैं अच्छा होता? अब जो मैं हूँ इससे मैं क्या मैं अच्छा बन जाता? आई विश इट माइट, यानी मुझे ऐसा लगता है कि शायद मैं तब ना अच्छा बन जाता, यानी जो आप मुझे सोचती हैं ना कि काश मैं वैसा होता और अगर मैं वैसा बन जाता तो काश मैं अच्छा हो जाता। For now I am your fool, क्योंकि अब तो मैं आपका फूल हूँ, यानी अब तो मैं आपके लिए एक फूल हूँ, बेवकूफ़ हूँ। तो Olivia कहती है Oh, what a deal of scorn looks beautiful in the contempt and anger of his lip. अच्छा, अब ये वाली जो बातें हैं ना, ये वो अपने मुंह के अंदर ही कह रही है, मतलब ऐसे कह रही है कि मतलब इतनी आहिस्ता कह रही है कि उसको सुनाई नहीं दे रहा। Olivia कहती है Oh what a deal of scorn looks beautiful. Deal of scorn का मतलब है कि यानी इसके चेहरे के ऊपर गुस्सा जो है वो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। In the contempt and anger of his lip, यानी इसके होंठ जो हैं वो गुस्सा शो कर रहे हैं और कंटेम्प्ट यानी मेरी तौहीन कर रहे हैं, मेरी बेइज्जती कर रहे हैं, लेकिन यही बेइज्जती और गुस्सा जो है जो जो कि इसके होंठों से मतलब आ, मतलब मुझे शो हो रहा है, वो इसके चेहरे के ऊपर कितना ज़्यादा मतलब ब्यूटीफुल लग रहा है ये जो गुस्सा है। अब murderous guilt show not itself more soon than love that would seem hid. अच्छा, अब यहाँ पे वो कहती है कि एक मर्डरस गिल्ट यानी एक आदमी जो है ना अगर उसने किसी का मर्डर किया है तो उसके अंदर जो गिल्ट होता है ना, जो उसको मतलब दुख होता रहता है, पछतावा होता रहता है, वो भी इतनी जल्दी सामने नहीं आता जितनी जल्दी एक आदमी का लव जो होता है किसी दूसरी औरत के लिए जो कि उसने छुपाया होता है। मतलब यहाँ पे वो कहती है कि एक आदमी जो है ना अगर उस वो किसी से लव करता है तो उसका जो लव है जो कि उसने छुपाया हुआ है वो ना बहुत जल्दी सामने आ जाता है, और वो इतनी जल्दी सामने आ जाता है कि इतनी जल्दी तो एक आदमी जो होता है जिसने मर्डर किया होता है उसका गिल्ट जो होता है वो भी सामने नहीं आता। फिर कहती है लव्स नाइट इज़ नून, यानी जो लव है ना ये इसकी जो रात होती है वो नून की तरह होती है, वो मतलब दोपहर की तरह होती है। मतलब एक लवर जो होता है ना उसकी जो रात होती है वो दोपहर की तरह होती है, मतलब उसको रात को नींद नहीं आती। Cesario बाय द, अब ये वाली लाइन जो है ना ये वो उसके मुंह पे कह रही है, कहती है Cesario by the roses of the spring, यानी Cesario मैं बाहर के जो मतलब बाहर के मौसम में फूल खिलते हैं उनकी कसम खाती हूँ, बाय मेडहुड मेरी जो वर्जिनिटी है मैं उसकी कसम खाती हूँ, ऑनर अपनी इज्जत की कसम खाती हूँ, ट्रुथ एंड एवरीथिंग मैं अपने सच की कसम खाती हूँ और हर चीज़ की कसम खा के कहती हूँ कि आई लव दी सो, मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ। That mockery all thy pride, mockery का मतलब है इन स्पाइट ऑफ, की बजाय, यानी उर्दू में कहते हैं की बजाय, ऑल दाई प्राइड यानी तुम्हारी जो प्राइड है ना, मतलब तुम जो अपने ऊपर गरूर कर रहे हो, मतलब मेरी लव को एक्सेप्ट नहीं कर रहे, तुम्हारे इस प्राइड के बावजूद nor wit nor reason can my passion hide, ना ही मतलब जो मेरी अकल है वो और ना ही तुम्हारा जो रीज़न है मेरे सामने, मतलब साफ साफ रीज़न है कि तुम मुझसे प्यार नहीं करते, ना ही ये रीज़न जो है मेरा तुम्हारे लिए जो पैशन है उसको मतलब हाइड कर सकता है। यानी मैं तुमसे प्यार करती हूँ और तुम्हारी जितनी भी प्राइड है ना ख़ुद के लिए, तुम्हारा जो फ़ख्र है तुम्हारे ऊपर ये और मेरी जो अकल है और मेरा जो रीज़न है ना जो कि मेरे सामने है कि तुम मुझसे प्यार नहीं करते, ये सारी चीज़ें ना मेरा जो तुम्हारे लिए पैशन है उसको कम नहीं कर सकते या छुपा नहीं सकते। Do not extort thy reasons from this clause. Extort का मतलब होता है ज़बरदस्ती छीन लेना। तो यहाँ पे वो कह रही है कि अब ये मत सोचना कि ये क्लोज, क्लोज यानी ये जो मैंने ऊपर तुमसे बात की है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ, इस बात को अपने दिमाग में बिठाकर ये रीज़न ना बना लेना, मतलब इस रीज़न को छुपा ना लेना कि फॉर that I वो, कि मैंने तुम्हें मतलब प्रपोज कर दिया है Thou therefore hast no cause, इसलिए तुम्हारे पास कोई वजह नहीं है कि तुम मुझे प्रपोज ना करो। यानी वो कहती है कि अब ये ना समझना कि मैंने तुम्हें प्रपोज कर दिया है इसलिए तुम्हारे पास कोई भी वजह नहीं है मुझे प्रपोज करने की। But rather reason thus with reason fetter, लेकिन क्या करो कि तुम्हारे पास ये जो रीज़न है ना, इस रीज़न के साथ एक और रीज़न जो है उसको फैटर, फैटर कहते हैं जंजीर, यानी कड़ी जो होती है, कड़ियाँ जो होती हैं, मतलब जंजीर जो होती है, यानी कहती है कि तुम्हारे पास ये जो रीज़न है ना कि मैंने मतलब तुम्हें प्रपोज कर दिया है इसलिए तुम्हें प्रपोज करने की ज़रूरत नहीं है, इस रीज़न के साथ ना एक और रीज़न जो है वो जोड़ लो। वो कौन सा रीज़न, वो आगे बता रही है कि love sought is good but given unsought is better. Sought का मतलब होता है तलाश करना या ढूंढना, यानी एक ऐसा आदमी जिसको ढूंढने से लव मिल जाता है वो लव उसके लिए अच्छा होता है, लेकिन वो वाला लव जो कि उसको बिना ढूंढे ही मिल जाता है वो तो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। ये वो यहाँ पे कह रही है। वायला कहती है by innocence I swear and by my youth, यानी वायला Olivia से कह रही है कि Olivia मैं ना अपनी इनोसेंस की और अपनी जो मतलब जवानी है उसकी कसम खा के कहता हूँ कि आई हैव वन हार्ट, मेरा एक दिल है, वन बोजम, मेरा एक ही सीना है, एंड वन ट्रुथ। ट्रुथ का मतलब है बिलीफ यानी यकीन, यानी मेरा एक ही फेथ है, मेरा एक ही बिलीव है दैट नो वुमेन हैज़, यानी जो कि किसी भी वुमेन के पास नहीं है। यानी मेरा जो दिल है, मेरा जो सीना है और मेरा जो यकीन है या फिर जो मेरा मतलब फेथ है वो किसी भी औरत के पास नहीं है, क्योंकि मेरे पास सिर्फ ये सारी चीज़ें एक ही हैं। Nor never none shall mistress be of it, कोई भी जो है ना मतलब आज तक ना ही हुआ है और ना ही ऐसा होगा कि कोई भी औरत जो है वो मतलब मेरे इस दिल को, दिल के ऊपर राज करेगी, कभी भी ऐसा नहीं हो सकता। यानी यहाँ पे फिर से वो एक आयरनी क्रिएट कर रही है Viola, क्योंकि वो Cesario बना हुआ है और क्योंकि वो एक औरत है इसलिए वो कह रही है कि मेरे दिल के अंदर कोई भी औरत नहीं रह सकती क्योंकि इसके अंदर एक आदमी रहता है जिसका नाम Orsino है। सेव आई अलोन, यानी सेव आई अलोन का मतलब है यानी मैंने अपने दिल को बचा के रखा हुआ है और कोई भी मिस्ट्रेस जो है वो मेरे दिल के ऊपर राज नहीं कर सकती। एंड सो एड्यू, इसलिए अलविदा। एड्यू जो है ये भी फ्रेंच का वर्ड है जिसका मतलब होता है फेयरवेल। गुड मैडम यानी प्यारी madam, never more will I my master's tear to you deplore. Deplore यानी बताना। Viola जो है ना वो जाने से पहले Olivia से कह रही है कि Olivia अलविदा, गुड मैडम यानी प्यारी मैडम अलविदा, आज के बाद कभी भी मेरे मास्टर के जो आंसू हैं ना उनका दुख जो है वो मैं आपको बताने के लिए नहीं आऊँगा। तो Olivia कहती है येट कम अगेन, लेकिन तुम आ सकते हो। For thou perhaps mayst move that heart which now abhors to like his love. अब दैट हार्ट यहाँ पे Olivia अपने दिल को कह रही है। अब Viola ने कह दिया ना कि मैं यहाँ पर कभी भी अपने मास्टर का मतलब ये जो दुखड़ा सुनाने के लिए नहीं आऊँगा। तो Olivia कहती है कि ऐसा तो ना को, क्या पता हो कि मतलब तुम जो हो वो अगर दोबारा आओ तो मेरा वो वाला दिल जो कि इस टाइम ड्यूक Orsino जो है मेरा मतलब जो मुझसे लव करता है उस जिससे मैं नफ़रत करती हूँ, क्या पता तुम मेरे दिल को चेंज कर दो और मैं भी उससे प्यार करने लग जाऊँ। अब यहाँ पे ना वो एक छोटा सा एक्सक्यूज़ ही यूज़ कर रही है उसको दोबारा बुलाने के लिए, वो ड्यूक Orsino से कभी भी प्यार नहीं करने वाली। तो ये वो यहाँ पे कह रही है और यहाँ पे एग्जीक्यूट, यहाँ पे ये सीन एंड हो गया। Thank you so much.